Hello everyone, myself Pramod Dhaka, physics faculty CLC Sikar. तो डियर, आज के सेशन में हम JEE Main में 2019 में जनवरी और अप्रैल अटेम्प्ट में और 2020 में जनवरी अटेम्प्ट में जो क्वेश्चंस आए हुए हैं Kinetic Theory of Gases और Thermodynamics के, उनको डिस्कस करने जा रहे हैं। ये सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट पोर्शंस में बोल सकते हो हीट में। आप देखो, जैसे मेरे पिछले सेशन में मैंने हीट वाले पोर्शन को डिस्कस किया था, उसके 20 क्वेश्चंस थे और इसमें टोटल 44 क्वेश्चंस हैं। तो टोटल मिलाकर हीट से अपने बाईस पेपरों की बात करें ना बेटा, तो इन 22 पेपरों में टोटल मिलाकर हीट से 64 क्वेश्चंस आए हैं। मतलब ऑन एन एवरेज 2 से 3 क्वेश्चन पर पेपर आ रहे हैं। तो टॉपिक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। Okay, let's start with the questions. जैसे अपन बात करें, पहले क्वेश्चन में क्या बोल रहा है कि a mixture of gases, a mixture of 2 moles of helium gas, जिसका एटॉमिक मास इन्होंने दे रखा है 4 U, and 1 mole of argon gas, atomic mass दे रखा है कितना बेटा 40 यू, ठीक है। Is kept at 300 kelvin in a container, कि एक कंटेनर में रखा है जिसमें 2 मोल हीलियम है, 1 मोल आर्गन है, जिनके एटॉमिक मास इन्होंने दे रखे हैं। Ratio of their RMS speed का रेशियो पूछ रहा है हीलियम वर्सेस आर्गन का, ठीक है। तो यदि अपन इसमें बात करते हैं ना डियर, बहुत आसान सा क्वेश्चन है, केवल फार्मूला बेस्ड क्वेश्चन है कि किसी भी गैस में आरएमएस स्पीड जो होती है ना, वीआरएमएस, उसका फॉर्मूला होता है अपने पास under root three K T divided by M W. एक मॉलिक्यूल के लिए बात करें तो ये मास जो होगा पर मॉलिक्यूल होगा। यदि आप मोलर मास में डिफाइन करते हो तो three R T by M W अपन लिख देते हैं। एम डब्ल्यू से मेरा मीनिंग यहां पर मोलर मास का है, ठीक है। तो इससे यदि अपन बात करें डियर, वीआरएमएस का ये फॉर्मूला है ना, तो वीआरएमएस जो है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल है उसके मास के। ये बोल रहा है हीलियम वर्सेस आर्गन, तो V H E versus V A R, तो मास के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है वो भी अंडर रूट के, तो यहां पर mass of A R divided by mass of helium आ जाएगा क्या बिट्टू? और इसकी वैल्यू यदि अपन पुट करते हैं तो ये वाली वैल्यू तो अपने पास 40 और ये वाला मार्क कितना दिया है 4, 40 अपॉन 4 कितना 10, 10 का अंडर रूट यदि अपन बात करें तो यहां से जो डाटा आ रहा है अपने पास V H E divided by V A R that is under root 10, and under root 10 is approximately, यदि अपन बात करें ना इन चारों ऑप्शन में तो approximately first one is the correct answer. Clear बात है क्या डियर? चलो जी सर आगे बढ़ाते हैं बात को। आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 2 की। देखो क्वेश्चन नंबर 2 में क्या कह रहा है, वो कह रहा है कि a gas can be taken from A to B via two different processes ACB and ADB। कि एक गैस को ए से बी तक लेकर जा रहा है, दो डिफरेंट डिफरेंट प्रोसेस है, एक तो एसीबी वाला प्रोसेस है बेटू और एक एडीबी वाला प्रोसेस है, ठीक है। When path ACB is used, 60 joule of heat flows into the system. वो बोल रहा है कि एसीबी के लिए यदि अपन बात करते हैं तो QACB की जो वैल्यू आ रही है ना, that is coming as 60 joule. ठीक है जी सर। फिर 30 joule of work is done by the system, कि डब्ल्यू ए सी बी जो है वो अगला कह रहा है साहब कि वो 30 जूल है। ठीक है, तो मैं यहां से ये कहूं कि सर डेल्टा यू ए सी बी जो होगा उसकी वैल्यू अपन कितनी डिफाइन कर सकते हैं, 30 Q minus W, delta U आ जाएगा अपने पास। बोले ठीक है, डेल्टा यू ए सी बी मतलब ये वाला डाटा किसका है, ये वाला डाटा है U final minus U initial U B minus U A. Work done जो होता है ये पाथ डिपेंडेंट क्वांटिटी है, एनर्जी जो है वो पाथ डिपेंडेंट क्वांटिटी है, और डेल्टा यू जो इंटरनल एनर्जी में जो चेंज होता है वो स्टेट डिपेंडेंट होता है, वो पाथ डिपेंडेंट नहीं होता। इसका मतलब जितना डेल्टा यू एसीबी के लिए है उतना ही डेल्टा यू जो होगा ना बेटू वो एडीबी के लिए होगा, डेल्टा यू एडीबी। ठीक है जी सर। फिर आगे बोल रहा है if path ADB is used work done by the system is 10 joule, कि डब्ल्यू एडीबी जो बोल रहा है that value is coming as 10 joule. ठीक है जी सर। आगे क्या बोल रहा है, the heat flow into the system in path ADB, कि पाथ एडीबी में क्यू की वैल्यू कितनी होगी, तो ये तो सीधा सीधा अपने पास आ जाएगा सर कि Q ADB is equal to W ADB that is 10 plus delta U ADB that is 30। तो यहां से ये वैल्यू जो आ रही है ना बेटू, that value is coming as 40 joule. मतलब इस सिस्टम में जब अपन एडीबी से लेकर जाएंगे तो एनर्जी जो फ्लो होगी that will be 40 joule. So the correct answer is third option. ठीक है डियर, आगे बढ़ाते हैं बात को। आगे अपन बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 3 की। देखो जी साहब, क्वेश्चन नंबर 3 में क्या कह रहा है, A 15 gram mass of nitrogen gas is enclosed in a vessel at temperature 27 degree Celsius. कि एक वेसल है जिसमें 15 ग्राम नाइट्रोजन गैस है, टेम्परेचर जिसका 27 डिग्री सेल्सियस है। Amount of heat transfer to the gas so that RMS velocity of the molecules is doubled. कि मॉलिक्यूल्स की आरएमएस वेलोसिटी जो है वो डबल हो जाए, इसके लिए कितनी हीट उसको ट्रांसफर करनी पड़ेगी। हमने कहा देखो आरएमएस स्पीड के बारे में बात करें ना बिट्टू, तो आरएमएस स्पीड जो होती है ना वीआरएमएस, ये बिट्टू अंडर रूट टी के प्रोपोर्शनल होती है। RMS speed is proportional to under root of T. तो यदि मैं V2 upon V1 की बात करता हूं, that value is under root T2 upon T1, और वो कह रहा है कि ये फोर डबल है इसकी, तो T2 की वैल्यू आप चेक करोगे तो T2 की वैल्यू आपके पास किसके इक्वल आ गई, 4T1 के इक्वल आ गई। और ये वेलोसिटी, ये टेम्परेचर किस में होता है, ये टेम्परेचर केल्विन में होता है। तो अपना जो इनिशियल टेम्परेचर है वो 27 डिग्री सेल्सियस है, 27 डिग्री सेल्सियस है मतलब 300 केल्विन। इसका मतलब जो फाइनल टेम्परेचर है T2, that value is coming as 1200 kelvin. बोलो डियर हाँ कि ना।
फाइनल टेम्परेचर जो आ रहा है वो 1200 केल्विन आ रहा है। बोले ठीक है। आरएमएस वेलोसिटी डबल हो जाए तो इसमें कितना अमाउंट ट्रांसफर हुआ? तो हमने कहा देखो इसको एक पात्र में बात कर रहा है ये ना, पात्र में बात कर रहा है, इसका मतलब क्या कांस्टेंट हो गया? बोले वॉल्यूम कांस्टेंट हो गया। बात समझ रहे हो डियर? वॉल्यूम कांस्टेंट हो गया, वॉल्यूम कांस्टेंट हो गया तो कांस्टेंट वॉल्यूम के लिए प्रोसेस में एनर्जी की जो वैल्यू होती है that is mu CV into delta T, where mu is the number of moles, CV जो स्पेसिफिक हीट है किस पर? कांस्टेंट वॉल्यूम पर। तो जैसे ही आप वैल्यू पुट करोगे, म्यू कितना है बेटू? 15/28, सीवी की वैल्यू कितनी है बेटू? 5R/2। अच्छा देखो आर वाली कैलकुलेशन एक तो आप 8.3 रख सकते हो, अदरवाइज are का डाटा आपको पुट करना हो तो 8.3 जो है ना इस वाले डाटा को आप 25/3 भी यूज कर सकते हो। बहुत सारे क्वेश्चंस में ये हेल्पफुल रहता है, तो आर को 8.3 के बजाय 25/3 भी यूज कर सकते हैं। अब बात करते हैं डेल्टा टी, टेम्परेचर में चेंज कितने का? फाइनल टेम्परेचर अभी टू 1200 केल्विन, इनिशियल टेम्परेचर है 27 डिग्री सेल्सियस, बोले तो 300 केल्विन, तो टेम्परेचर में चेंज कितने का आया? 900 केल्विन का। यहां से जब आप इसकी वैल्यू सोल्व करते हो तो ये अप्रोक्सीमेटली अपने पास 10 किलो जूल मतलब 10,000 जूल के इक्वल आता है। कैलकुलेशन वाला पार्ट कर सकते हैं बेटा आप। तो यहां से मैं देखूं तो ऑप्शन सेकंड जो है वो मेरे को करेक्ट नजर आ रहा है। क्लियर? तो second one is the correct answer. चलो डियर आगे बढ़ाते हैं बात को, क्वेश्चन नंबर 3 के बाद बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 4 की। देखो जी साहब 4 में क्या कह रहा है, वो कह रहा है कि two Carnot engines A and B are operated in series. दो कार्नो इंजन है ए और बी, वो सीरीज में ऑपरेट हो रहे हैं, ठीक है। First one A receives heat at T1 kelvin, 600 kelvin पर एनर्जी रिसीव करता है, ठीक है, और rejects to a reservoir at temperature T2, ठीक है। The second engine B receives heat rejected by the first engine and it turns rejects a heat in turn rejects to a heat reservoir at T3, ठीक है। Calculate the temperature T2 if the work output of two engines are equal. कि वर्क आउटपुट सेम है, मतलब है क्या एक्चुअली? देखो जैसे ये T1 temperature पर रिजर्वायर है ना, ये T2 temperature पर है और ये T3 temperature पर रिजर्वायर है, ठीक है जी सर। इसके बीच में एक कार्नो इंजन है, इन दोनों के बीच एक कार्नो इंजन है। पहला कार्नो इंजन इधर से कुछ एनर्जी लेता है, लेट सपोज Q1 energy इसने ली, जिसमें से वर्क में कन्वर्ट हो गई W1 और आगे चली गई Q2, ठीक है जी साहब। अब ये जो Q2 energy इसको मिल रही है, इसमें से आगे चली गई W में और इधर चली गई इसके पास कितना Q3। बोलो डियर यस और नो। अरे सही है क्या भाई? इससे Q1 energy ली जिसमें से वर्क में चली गई W, आगे Q2 चली गई दूसरे वाले इस हीट रिजर्वायर इस T2 temperature वाले को। फिर Q2 जो एनर्जी है उसमें से आगे W में कन्वर्जन हुआ सेकंड कार्नो इंजन में और Q3 energy जो है वो T3 वाले को चलेगी, ठीक है जी साहब। तो यहां से इस W की जो वैल्यू है वो मेरे पास किसके इक्वल है, Q1 minus Q2 के। और यहां से ये जो W की वैल्यू है ये किसके इक्वल है, Q2 minus Q3 के। बोलो भाई यस और नो। बोला हाँ। अब देखो वो इसमें बोल रहा है कि मेरे को टेम्परेचर T2 चाहिए, तो इसका बहुत सिंपल सा फंडा होता है डियर, क्या इस वाले केस में अपन ये अप्लाई कर सकते हैं that Q one upon Q T one is equal to Q two upon T two is equal to Q three upon T three. बहुत सिंपल सा है, इसको तो आप यूज करते हुए आए हो ना आज तक। Q one upon Q two upon Q one को T two upon T one से रिप्लेस करते हैं कि नहीं करते हैं अपन? जब कार्नो इंजन में एफिशिएंसी कैलकुलेट करते हैं यही करते हैं। तो जी सर ये वाला यदि अपन लगा सकते हैं तो let suppose it is x, तो Q1 की वैल्यू होगी x T one, Q two की वैल्यू होगी एक्स टी टू और Q3 की वैल्यू होगी एक्स टी थ्री। जैसे ही इसमें अपन चेक करें टू क्यू टू जो है वो किसके इक्वल आ रहा है बेटू, Q one plus Q three के। बोला ठीक है, तो ये वाली वैल्यू जो है ये मेरे पास आ गई टू इंटू में x T two, Q one है एक्स टी वन और क्यू थ्री है एक्स टी थ्री। बोलो डियर यस और नो? बोला हाँ। अब एक्स जो है वो तो शहादत प्राप्त कर गया, टी टू की वैल्यू जो मेरे पास इस वाले केस में आ रही है that is coming as T one plus T three divided by two. बोलो डियर यस और नो? अरे सही है क्या? टी वन कितना दे रहा है? टी वन दे रहा है छह सौ, टी टू दे रहा है चार सौ, तो छह सौ प्लस चार सौ हजार बट्टे में दो कितना बेटो जी? टी टू की वैल्यू मेरे पास निकल कर आ गई कितनी? पांच सौ केल्विन। यही पूछा था, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन, ये वाली चीज दिमाग में हिट कर गई तो बहुत आसानी से क्वेश्चन हिट हो जाएगा। ओके डियर, तो इसके करेक्ट आंसर की बात करें तो second one is the correct answer. Okay dear, तो अब अपन अपने अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, that is question number five. इसमें बोल रहा है कि तीन कार्नो इंजन है, ठीक है, और वो सीरीज में ऑपरेटर हो रहे हैं, ऑपरेट हो रहे हैं। ये पहला वाला कार्नो इंजन, ये दूसरा वाला कार्नो इंजन, ये तीसरा वाला कार्नो इंजन, और इधर मतलब इसका सोर्स जो है वो T1 पर है, इसका सिंक T2 पर है, इसका सोर्स T2 पर, इसका सिंक T3 पर, इसका सोर्स T3 पर और सिंक T4 पर। बोले ठीक है सर। बोल रहा है three Carnot engine operate in series between a heat source at a temperature T1 and a heat sink at a temperature T4, see figure. There are two other reservoirs at temperature T2 and T3 as shown in with relation दे रखा है। Three engines are equally efficient, मतलब तीनों ये जो कार्नो इंजन है ना बेटू, इनकी एफिशिएंसी इक्वल है। तो अपने को T2 और T3 की वैल्यू कैलकुलेट करनी है T1 और T4 के टर्म्स में, ठीक है जी सर। अच्छा चलो फिर अपन इस क्वेश्चन को करते हैं। देखो देखो पहले वाले इंजन के लिए यदि मैं बात करूं, ये T1, T2, T3, T4, इसके लिए यदि मैं बात करूं तो इसकी एफिशिएंसी है one minus T two upon T one, इसकी एफिशिएंसी है one minus T three upon T two, ठीक है क्या डियर, और इसकी एफिशिएंसी है one minus T four upon T three. बोलो भाई हाँ की ना? बोले हाँ। एक तो सबका सही हो गया, माइनस जो है वो प्लस में कन्वर्ट हो गया। तो अपने पास डाटा जो आया वो T two upon T one is equal to T three upon T two is equal to T four upon T three आ गया। सही है बेटा जी। अच्छा अब देखो इसमें सिंपल सी यदि मैं बात करूं, जैसे पहले इन दो को ले लेता हूं, तो मेरे पास टी टू स्क्वायर जो है ना बिट्टू, वो T one into T three के इक्वल आ रहा है, ठीक है।
फिर मैं इन दोनों की बात कर लेता हूं, तो डियर टी थ्री स्क्वायर जो है वो T two into T four के बराबर आ रहा है, बोलो हाँ कि ना? अरे सही है क्या? अच्छा सर, तो यहां से यदि मैं टी थ्री की वैल्यू इसमें पुट करता हूं इस इक्वेशन से इस इक्वेशन में, तो टी टू स्क्वायर जो मेरा T one into T three था, टी थ्री की वैल्यू आ गई मेरे पास अंडर रूट में टी टू इंटू में कितना बिटू टी फोर। बोलो डियर यस और नो। फिर जी सर यहां देखो इसकी पावर इधर दो है इधर हाफ है, तो इधर कितनी बची थ्री बाई टू, तो ये आ गया टी टू की power three by two is equal to T one into में अंडर रूट ऑफ टी फोर। ठीक है, अब एक काम करते हैं, स्क्वायर कर देते हैं पूरे का। जैसे ही स्क्वायर करोगे इधर बना टी टू क्यूब, इधर मेरे पास बना बिटू टी वन स्क्वायर, साथ में कितना टी फोर। ठीक है, तो अब पावर वन बाई थ्री कर दो, तो टी टू की वैल्यू मेरे पास निकल के आ गई टी वन स्क्वायर इंटू में टी फोर, और इसकी पावर कितनी डियर वन बाई थ्री। बोलो भाई ठीक बात। अच्छा, फिर उसके बाद टी टू की ये वाली वैल्यू जैसे ही मैं इस इक्वेशन में पुट करता हूं, T three square is equal to T two की वैल्यू पुट करो, टी वन की पावर टू बाई थ्री, यही तो आ रहा है, टी वन की power two by three into में टी फोर की पावर वन बाई थ्री, साथ में और कितना दे रहा है टी फोर और दे रहा है। तो इधर मेरे पास जो टी थ्री स्क्वायर निकल के आया वो निकल के आ गया सर टी वन की पावर टू बाई थ्री, साथ में टी फोर की पावर जो है that is four by three. बोलो हाँ कि ना? अंडर रूट मार दो, जैसे ही अंडर रूट लगाया टी थ्री की वैल्यू मेरे पास देयरफॉर आ गई टी वन की पावर वन बाई थ्री, साथ में टी फोर की पावर टू बाई थ्री। यदि आप इसको सजा के लिखना चाहें तो ये लिख सकते हैं टी वन इंटू में टी फोर स्क्वायर और इसकी पावर कितना डियर वन बाई थ्री। तो टी टू की वैल्यू आ रही है T one square T four raise to the power one by three और टी थ्री की वैल्यू आ रही है T one T four square raise to the power one by three. तो यहां से यदि अपन करेक्ट ऑप्शन की बात करते हैं ना डियर, तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन जो आ रहा है that is the second one, second option जो इसका वो करेक्ट है। ठीक है डियर, चलो बेटा जी आगे बढ़ाते हैं बात को। फाइव के बाद अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स। देखो वो क्या बोल रहा है कि half mole of an ideal monoatomic gas is heated at constant pressure of 1 atm from 20 degree Celsius to 90 degree Celsius तक लेकर जा रहा है। ठीक है, work done by the gas is closest to, कि गैस का जो वर्क डन है वो किसके क्लोजेस्ट होगा। ठीक है जी सर, अब प्रोसेस कैसा है, कांस्टेंट प्रेशर मतलब नियत दाब पर बात कर रहा है। ठीक है, नियत कांस्टेंट प्रेशर वाले प्रोसेस में यदि अपन बात करते हैं ना, तो इसमें वर्क डन की जो वैल्यू आती है वो एक तो आती है पी डेल्टा वी और एक डाटा आता है mu R delta T, where mu is the number of moles. बोले ठीक है, तो what is mu, half mole बोल रहा है मतलब वन बाई टू।
अगेन आर, आर कितना है सर? 8.31 दे रहा है। देखो मैं इसको 25 बाई 3 लिख देता हूं, कैलकुलेशन में आसानी रहेगी। डेल्टा टी कितना है? डेल्टा टी है मेरे पास 70। बोलो हाँ कि ना? अरे सही है क्या? यदि आप यहां से डाटा कैलकुलेट करते हो तो अप्रोक्सीमेटली 290 पॉइंट समथिंग आता है। 8.31 वाला डाटा लेकर चेक करोगे, चेक कर लो, देखो 8.3 इंटू सेवेंटी रख लो, इजी 8.3 वाले से ही रहेगा। ये तो कैंसिल आउट हो गया इससे 25 टाइम्स, ठीक है। जैसे ही आप इसको मल्टीप्लाई करोगे this value is approximately 290 point कुछ, मतलब अपन यहां से यदि बात करें तो कार्य का सन्निकट मान पूछ रहा है तो अपन 290 पॉइंट समथिंग को क्या लिख सकते हैं, 291। So the correct answer is third one. ठीक है डियर, चलो बात को आगे बढ़ाते हैं। आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 7 की। देखो 7 में क्या बोल रहा है, बोल रहा है 2 KG of a monoatomic gas. अच्छा, एक मोनोएटॉमिक गैस है जिसका 2 केजी आपने लिया है, is at pressure this, इस दाब पर है, ठीक है। Density of the gas is this, gas का दाब घनत्व जो है वो इतना है, ठीक है। What is the order of energy of the gas due to thermal motion, thermal motion की वजह से गैस की एनर्जी का ऑर्डर क्या होगा? तो जी सर गैस की जो एनर्जी होती है ना, इंटरनल एनर्जी, इस वाले केस में अपन क्या लिखते हैं, म्यू सीवी इंटू टी लिखते हैं ना, बोलो हाँ कि ना। म्यू सीवी की यदि मैं बात करूं तो सीवी कितना होता है सर, सीवी है मोनोएटॉमिक गैस के लिए three R by two into में टी, ठीक है। तो थ्री बाई टू को तो मैंने बाहर रखा और ये वाला डाटा आ गया मेरे पास कितना, म्यू आर टी। बोलो डियर यस और नो, you की वैल्यू ये आ गई, बोला ठीक है। तो यहां से यू की यदि मैं बात करूं तो this value is three by two और म्यू आर टी को अपन क्या लिख सकते हैं, PV is equal to mu R T होता है ना, तो इसको अपन क्या लिख सकते हैं डियर, पीवी। अब देखो प्रेशर जो है ना वो आपको दे रखा है कितना, four into ten raise to the power four. अब आपको वॉल्यूम कैलकुलेट करना है, तो देखो बहुत आसान सा क्वेश्चन है। एट के जी का वॉल्यूम होगा 1 मीटर क्यूब, तो टू के जी का वॉल्यूम कितना होगा, वॉल्यूम होगा sir one by four metre cube. बोलो डियर हाँ कि ना, अरे सही है। तो जैसे ही अपन इसमें डाटा पुट करेंगे U is equal to three by two, pressure दे रहा है बिट्टू कितना, four into ten raise to the power four, volume दे रहा है कितना, वन बाई फोर, फोर से फोर शहीद हो गया, तो यू जो मेरे पास आ रहा है that is coming as three by two, that is one point five into ten raise to the power four joule. ठीक बात है। अब ये पूछ रहा है कि एनर्जी किस ऑर्डर की है, तो भाई चार ऑप्शन है आपके पास, कौन सा ऑप्शन करेक्ट मानेंगे, third option is the correct answer. Clear बात है डियर। चलो जी सर बात को आगे बढ़ाते हैं। सेवन के बाद बात करते हैं बिट्टू क्वेश्चन नंबर 8 की। वो बोल रहा है that a gas mixture consist of 3 moles of oxygen and 5 moles of argon at temperature T.
ऑक्सीजन के कितने? तीन मोल हैं, आर्गन के कितने? पांच मोल हैं, ठीक है। तो ये डाई एटॉमिक गैस के तीन मोल हो गए, मोनोएटॉमिक गैस के पांच मोल हो गए। Considering only translational and rotational modes, मतलब टेम्परेचर जो है वो लो है, मतलब मीडियम रेंज का है, the total internal energy of the system पूछ रहा है। तो टोटल इंटरनल एनर्जी वही वाला केस, दो गैसेज हैं तो पहले की एनर्जी हो जाएगी mu one C V one into में टी, दूसरे वाले की हो जाएगी mu two C V two into में टी। बोलो हाँ कि ना। तो पहले जो है डाई एटॉमिक गैस के तीन मोल है ना, और डाई एटॉमिक गैस के लिए सीवी होता है five R by two, monoatomic gas के पांच मोल है और मोनोएटॉमिक गैस के लिए सीवी होता है थ्री आर बाई टू। बोलो हाँ कि ना। ये वाला डाटा मेरे पास फिफ्टीन आर बाई टू, ये वाला डाटा भी फिफ्टीन आर बाई टू, तो टोटल यदि मैं एनर्जी यहां से कैलकुलेट करता हूं तो इसकी जो टोटल एनर्जी निकल के आती है that is coming as fifteen R T. तो करेक्ट ऑप्शन की बात करें ना dear, then the second option is the correct answer. ठीक है, ओके सर, चलो आगे बढ़ाते हैं बात। बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, इंटरनल एनर्जी पर बेस्ड है। देखो इससे पिछले वाला जो क्वेश्चन था ये भी इंटरनल एनर्जी पर बेस्ड था, इससे पिछले वाले में भी मतलब लगभग फॉर्मूले जो है, मतलब मैं ये कह सकता हूं कि सर इस वाले इन केसेस में यदि आपको फॉर्मूलाज रिमेंबर है तो ये क्वेश्चंस हिट करना आपके लिए बहुत आसान सा होगा। जैसे चलो आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की। क्या बोल रहा है? In a process, temperature and volume of one mole of an ideal monoatomic gas are varied according to relation. इस रिलेशन के अकॉर्डिंग वेरी कर रहे हैं, ठीक है, where K is a constant. Okay, in this process the temperature of the gas is increased by delta T. Delta T से आपने टेम्परेचर बढ़ाया, प्रोसेस क्या है? VT is equals to constant. The amount of heat absorbed by the gas पूछ रहा है कि गैस कितना अमाउंट हीट का एब्जॉर्ब करेगा। ठीक है जी सर, बहुत आसान सा क्वेश्चन है बिट्टू। बस मैं इसमें यह बोल सकता हूं कि VT is equals to constant, generally upon polytropic process में इस टाइप के क्वेश्चन को हिट करते हैं ना, तो यदि मैं उसको बनाता हूं तो T की वैल्यू जो होती है ना मेरे पास, उसको मैं पुट कर सकता हूं V PV upon mu R is equals to constant. बोलो डियर यस और नो, लिख सकते हैं क्या? टेम्परेचर के प्लेस पर PV upon mu R, ideal gas equation PV is equals to mu R T वाले से। तो मैं यहां से जो पुट कर सकता हूं ना dear, that I can write PV square is equals to constant आ गया। बोलो जी हाँ कि ना। मतलब ये एक पॉलीट्रॉपिक प्रोसेस है, जिस पॉलीट्रॉपिक प्रोसेस को अपन जनरली इससे लिखते हैं PV raise to the power x is equals to constant. और इस पॉलीट्रॉपिक प्रोसेस की स्पेसिफिक हीट अपन किससे देते हैं? R upon gamma minus one plus one R upon one minus x. यही लिखते हैं कि स्पेसिफिक हीट का formula C is equals to R upon gamma minus one plus R upon one minus x. बोला ठीक है। तो जैसे ही इसमें वैल्यू पुट करेंगे C is equals to R upon, कौन सी गैस है डियर? मोनोएटॉमिक गैस है। सीवी कितना होता है मोनोएटॉमिक गैस के लिए? Five by three minus one plus R upon one minus x के प्लेस पर क्या पुट करना है? इस इक्वेशन से टू पुट करना है, ठीक है। तो आर अपॉन ये वाला डाटा कितना बना? Five by three minus one that is two by three. ऊपर जाकर क्या लिख सकते हैं? We can write it three R by two माइनस में आर, तो यहां से सर सी की जो वैल्यू आ रही है ना स्पेसिफिक हीट की, that is coming as R by two. बोले ठीक है सर। अब अगला क्या बोल रहा है कि इस प्रोसेस में कितनी एनर्जी एब्जॉर्ब हुई, तो टोटल एनर्जी को अपन किसी भी प्रोसेस के लिए क्या लिखते हैं, म्यू सी इंटू में डेल्टा टी। बोलो हाँ कि ना। म्यू क्या बोल रहा है, वन मोल बोल रहा है, ठीक है जी सर, वन मोल। सी की वैल्यू आपने इस प्रोसेस के लिए कितनी कैलकुलेट की है, आर बाई टू। टेम्परेचर कितना चेंज किया है, डेल्टा टी। तो यहां से क्यू की वैल्यू कैलकुलेट करेंगे तो डियर क्यू की वैल्यू जो है that is coming as R delta T divided by two. तो करेक्ट आंसर जो इस क्वेश्चन का that is the fourth one. Clear dear? चलो बेटा जी आगे बढ़ाते हैं बात को। नाइन के बाद अपन बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टेन की। देखो जी सर टेन में क्या कह रहा है कि an ideal gas occupies a volume of this at this pressure, the energy of the gas, कि एक आदर्श गैस जो है वो इतने दाब पर इतना वॉल्यूम ऑक्यूपाई करती है, गैस की कुल ऊर्जा। तो डियर गैस की जो कुल ऊर्जा है वो अपन क्या लिखते हैं, देखो म्यू सीवी इंटू में टी। अब म्यू सीवी इंटू में टी, सीवी को अपन क्या लिखते हैं, F R by two into में टी। बोलो हाँ कि ना, यही लिखते हैं ना। तो यू की वैल्यू जो है वो एफ साथ में अपने पास आ गया mu R T divided by two. अब म्यू आर टी किसके इक्वल होता है, म्यू आर टी पीवी के इक्वल होता है। तो यू की वैल्यू जो मेरे पास आ रही है that is coming as F by two into में कितना डियर, पीवी। बोलो भाई हाँ कि ना, सही है। आइडियल गैस ले रहा है, कुछ नहीं बोल रहा है, तो जनरली अपन कौन सी लेते हैं, मोनोएटॉमिक गैस। जैसे ही इसमें डाटा पुट करेंगे U is equal to three by two, what is P, pressure is three into ten raise to the power six, thirty ATM के इक्वल है। वैसे वॉल्यूम कितना है, टू मीटर क्यूब। ठीक है डियर, दो से तो दो शहादत प्राप्त कर गया और ये वाला डाटा मेरे पास आ गया nine into ten raise to the power six. बोलो हाँ कि ना। जनरली डिग्री ऑफ फ्रीडम जो होते हैं बाकी गैसेस के लिए जब आप बात करोगे डाई एटॉमिक ट्राई एटॉमिक, तो उनके लिए डिग्री ऑफ फ्रीडम थ्री से ज्यादा ही होते हैं ना। तो बाकी की एनर्जी जो है, ऐसा नहीं है कि डाई एटॉमिक गैस आइडियल नहीं होती है, होती है बिल्कुल। H2 होती है, जैसे बहुत लो टेम्परेचर पे भी गैसियस बिहेवियर शो करती है, जबकि जनरल ऑक्सीजन वगैरह नहीं कर पाती, पर H2 तो करती है। तो डियर डाई एटॉमिक भी ले सकते हैं, ट्राई भी ले सकते हैं, लेकिन बाकी आप ऑप्शन चेक करोगे ना तो और कुछ है ही नहीं। मोनोएटॉमिक वाली एनर्जी जो होगी that will be the lowest energy. तो यहां से अपन करेक्ट ऑप्शन की बात करें then first one is the correct answer. Clear बात है क्या डियर? ओके डियर, तो अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, that is question number eleven.
बहुत आसान सा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 11। देखो उसमें बोल क्या रहा है, वो कह रहा है कि for the given cyclic process C A B C, C A B C, ठीक है, shown as for gas the work done is, work done पूछ रहा है तो अपन बोलेंगे सर इस वाले केस में वर्क डन जो होगा ना that will be area under PV curve. बोला हाँ, तो यहां पर W जो है देखो इस वाले केस में यहां से लेकर यहां तक की बात करूंगे तो वॉल्यूम 1 से 5 मीटर क्यूब तक वेरी कर रहा है, मतलब ये वाली लेंथ होगी 4 मीटर क्यूब। और यहां पर यदि प्रेशर की बात करूं तो यहां से लेकर यहां तक 1 से 6 तक प्रेशर वेरी कर रहा है, मतलब 5 पास्कल का वेरिएशन है। तो एक ट्रायंगल है, ट्रायंगल का एरिया इस वाले केस में 1/2 इंटू में प्रेशर का वेरिएशन कितने का, 1 से 6 में कितने का डियर, 5 का, इधर से 1 से 5 में कितने का वेरिएशन डियर, 4 का। तो यहां से यदि अपन कैलकुलेट करें 20/2, तो वर्क डन इस वाले प्रोसेस में जो आ रहा है, बहुत आसान सा क्वेश्चन है, किसी भी साइक्लिक प्रोसेस में जो वर्क डन होता है क्लॉकवाइज होगा तो पॉजिटिव वर्क डन होगा, एंटी क्लॉकवाइज होगा तो नेगेटिव वर्क डन होगा, और पीवी ग्राफ का एरिया होता है तो अपन ने पीवी कर्व का एरिया कैलकुलेट किया तो अपने वर्क डन जो आ रहा है that is 10 joule. Clear? चलो बेटा जी आगे बढ़ाएं बात को, आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 12। 12 जो है ना मतलब एक दिखा के डराने वाला क्वेश्चन है, वैसे इसमें कुछ है नहीं, बहुत इजी गोइंग सा क्वेश्चन है, आप क्वेश्चन पढ़ो हिट हो जाएगा। क्या बोल रहा है ये कि a vertically closed cylinder is separated by two parts of a frictionless by a frictionless piston of mass small m and of negligible thickness. The piston is free to move along the length of the cylinder. The length of the cylinder above the piston, ऊपरी पार्ट में L1 बोल रहा है, and below the piston is L2. अच्छा, और such that L1 greater than L2, ऊपर वाले पिस्टन में लेंथ ज्यादा है, ठीक है। Each part of the cylinder contains n moles of an ideal gases at equal temperature T, ठीक है। The piston is stationary, the mass m will be given by. देखो क्वेश्चन क्या है, पहले क्वेश्चन को समझते हैं अपन, फोटो बना के ना। देखो इतना सा क्वेश्चन है, जैसे ये एक सिलेंडर है, ये क्लोज्ड सिलेंडर है, ठीक है डियर, और अपन ने यहां पर एक बीच में पिस्टन लगा रखा है, नेग्लिजिबल मास का है, ठीक है जी सर। इधर भी इस साइड साइड जो लेंथ है ये L1 है, और इस वाली साइड जो लेंथ है ना dear, this length is L2, ठीक है। पिस्टन का मास है m, तो अपने को एक्चुअली इसमें भी n नंबर ऑफ मोल्स है, इसमें भी n नंबर ऑफ मोल्स है। मान लो इस वाले पोर्शन में मैं प्रेशर P1 की वैल्यू लिखूं तो P1 किसके इक्वल आएगा, NRT divided by volume. Volume को लिख सकता हूं मैं एरिया इनटू में लेंथ, बोलो हाँ कि ना। फिर दूसरे वाले पोर्शन में यदि मैं P2 लिखना चाहूं, इसमें प्रेशर क्या लिखेंगे अपन, प्रेशर लिखेंगे इस वाले पोर्शन में NRT divided by A into में L2, बोलो हाँ कि ना। Mu R NRT upon volume, PV is equal to NRT अपन ने पुट किया है। अब P2 की वैल्यू और P1 में क्या रिलेशन होगा, देखो यहां प्रेशर P1 है, ये पिस्टन जिसका मास mg है, तो मैं कहूंगा इसकी वजह से एक्स्ट्रा प्रेशर लगेगा जिसकी वैल्यू किसके इक्वल होगी, बोला इसकी वैल्यू mg अपॉन ए के इक्वल होगी, और ये वाली वैल्यू किसके इक्वल होनी चाहिए, P2 के। तो डियर जैसे ही अपन डाटा पुट करेंगे, P1 की वैल्यू क्या है, NRT upon A L one plus में M G upon A. P two की वैल्यू क्या है, P2 की वैल्यू है NRT upon A L two. बोलो हाँ कि ना। अच्छा तो सर सबसे पहले तो एरिया सही हो गया, बोला ठीक, फिर इसको इधर ले आओ, इसको इधर ले आओ, तो mg की वैल्यू जो अपने पास आ रही है, देखो nRT तो दोनों में से common, this is one upon L two minus one upon L one, solve किया तो L one minus L two upon N one N two, और जी से डिवाइड कर दिया तो इस पिस्टन का जो मास आ रहा है that is coming as NRT upon G, साथ में dear L one minus L two divided by कितना, एल वन एल टू। बोलो भाई हाँ कि ना। अरे बात ठीक है क्या? तो अब यहां से यदि अपन करेक्ट आंसर की बात करें then fourth one is the correct answer. Okay dear, बात को आगे बढ़ाते हैं, आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन। देखो थर्टीन बहुत आसान सा, बट इसके लिए आपको फॉर्मूला याद होना चाहिए। जैसे ये क्या बोल रहा है कि an ideal gas is enclosed in a cylinder at pressure this and temperature this, pressure given है, टेम्परेचर गिवन है, जिस पोर्शन में वो है, ठीक है। और mean free time, mean time between two successive collisions is this, दो सक्सेसिव कोलिजन्स के बीच का मीन टाइम दे रखा है। तो डियर मीन टाइम का फॉर्मूला जो होता है ना सक्सेसिव कोलिजन्स के बीच, वो अपने पास लैम्डा अपॉन वी एवरेज होता है, इसको ध्यान रखना अपने को। आगे अपने एक और क्वेश्चन में ये काम आएगा। तो मीन फ्री टाइम का जो फॉर्मूला है वो अपने पास होता है lambda that is the mean free path divided by the average velocity of gas molecules. ठीक है जी sir. If the pressure is doubled, pressure double कर दिया और टेम्परेचर बढ़ाकर 500 केल्विन कर दिया, तो कह रहा है कि नए केस में मीन फ्री पाथ का क्या फॉर्मूला आएगा। तो जी सर देखो <clears throat> लैम्डा जो होता है ना ये प्रोपोर्शनल होता है टी अपॉन पी के, और वी एवरेज जो होता है ना ये प्रोपोर्शनल होता है अंडर रूट टी के। तो यहां से यदि अपन बात करें जी सर, तो अपन बोल सकते हैं सर टी जो है वो प्रोपोर्शनल आएगा root T divided by P के। अब डियर ये वाली चीज अपने को उस टाइम पर स्ट्राइक कर गई, मतलब अपने को ये फॉर्मूला उस टाइम पर मेमोराइज है तो ये क्वेश्चन बहुत आसानी से हो जाएगा, अदरवाइज इसमें दिक्कत आएगी। तो भाई हमने कहा देखो T two upon T one, mean free time वाले की कैलकुलेशन अपन करें तो that can be written as under root T two upon T one into में P one upon P two. बोलो भाई हाँ की ना। टी टू जो है फाइनल टेम्परेचर दे रखा है कितना डियर, ये रहा 500 केल्विन। इनिशियल टेम्परेचर कितना था, ये रहा 300 kelvin, so it is 500 by 300। Pressure initial है 2 एटीएम और बाद वाला जो है वो डबल कर दिया, मतलब 4 एटीएम हो जाएगा। ठीक है जी साहब। तो ये डाटा मेरे पास आ रहा है अंडर रूट में 5 बाई 3 साथ में 1 बाई 2। ठीक है सर। अब T1 को इधर मल्टीप्लाई कर दो तो T2 अपने पास आ गया अंडर रूट में 5 बाई 3 इंटू में 1 बाई 2 इंटू में 6 into ten raise to the power minus eight. जब आप यहां से कैलकुलेशंस करेंगे ना तो ये डाटा अप्रोक्सीमेटली जो है it will come as 4 into ten raise to the power minus eight second. Clear है क्या डियर? चलो जी सर आगे बढ़ाते हैं बात को। 13 के बाद आगे अपन बात करें क्वेश्चन नंबर 14 की।
ये जो क्वेश्चन है ना बेटू, ये क्वेश्चन का आंसर करेक्ट नहीं आया। अगले क्या करना चाह रहे थे पता नहीं, पर आंसर आया नहीं, तो इस क्वेश्चन को फिर एनटीए वालों ने बोनस करार दिया है। ठीक है जी सर, शुरू करें अपन। वो बोल रहा है कि if 10 raised to the power 22 gas molecules each of mass 10 raised to the power minus 26 kg collide with a surface perpendicular to it elastically per second over an area of 1 meter square with the speed of this, the pressure exerted by the gas molecules will be in of the order of। अच्छा, तो सर सवाल क्या है कि जैसे ये वॉल है ना, एक गैस मॉलिक्यूल आया v स्पीड के साथ, इलास्टिकली कोलाइड हुआ, तो हमें पता है सर ऑब्वियसली वापस किस स्पीड से जाएगा डियर, v से ही जाएगा। और ऐसे कितने मॉलिक्यूल्स पर सेकंड स्ट्राइक कर रहे हैं, 10 raised to the power 22। ठीक है, तो फोर्स कितना लगेगा, फोर्स की वैल्यू हो जाएगी, मान लो यदि n मॉलिक्यूल्स करते हैं और एक मॉलिक्यूल के मोमेंटम में चेंज 2 mv का, तो फोर्स लगेगा ये। ठीक है, प्रेशर कितना लगेगा फिर डियर, प्रेशर लगेगा फोर्स अपॉन एरिया, तो अपन ने वैल्यू पुट की 2 mnv अपॉन एरिया। अब जैसे ही डाटा पुट करते हैं, प्रेशर अपने पास आ रहा है 2, गैस मॉलिक्यूल, एक मॉलिक्यूल का मास है 10 raised to the power minus 26, n कितना दे रखा है 10 raised to the power 22, velocity कितनी दे रखी है डियर, किस स्पीड से आकर कोलाइड कर रहा है 10 raised to the power 4 से, डिवाइडेड बाई एरिया कितना दे रखा है, एरिया दे रखा है 1। ठीक है, अब ये तो माइनस छब्बीस, ये 22 प्लस 4 26, ये तो सही हो गए, तो प्रेशर जो इसका बच रहा है that is coming as 2 newton per metre square. तो इसमें से कोई भी आंसर जो है वो करेक्ट नहीं था, तो फिर JEE Main वालों ने इस क्वेश्चन को बोनस करार दे दिया है। ठीक है क्या डियर, चलो जी सर आगे बढ़ाते हैं बात को। क्वेश्चन नंबर 14 के बाद अपन बात करें, The temperature at which the root mean square velocity of hydrogen molecule equals their escape velocity from the earth is closest to, कि किस तापमान पर हाइड्रोजन के जो मॉलिक्यूल है उसकी रूट मीन स्क्वायर वेलोसिटी जो है वो अर्थ के एस्केप वेलोसिटी के इक्वल हो जाती है। तो हमने कहा जी सर अर्थ की एस्केप वेलोसिटी जो है इसकी वैल्यू होती है डियर 11.2 किलोमीटर पर सेकंड। बोला जाए तो 11.2 इंटू में 10 raised to the power 3 metre per second. ठीक बात है डियर। अच्छा जी सर, फिर वो कह रहा है इसमें कुछ डाटास गिवन है आपको, बोल्ट्जमैन कांस्टेंट गिवन है, एवोगैड्रोस एवोगैड्रोस नंबर गिवन है, रेडियस ऑफ अर्थ गिवन है, ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन गिवन है। तो यहां से तो अपने को देखो पहले ये डाटा पता है ना वी एस्केप का, तो अपन इसी को डायरेक्टली काम में ले लेते हैं। इज इक्वल्स टू, यहां से यदि अपन इधर वाली साइड में बात करें तो this value is 3 R T upon M W. बोलो जी हाँ कि ना, सही बात है। अब जैसे ही अपन इसमें वैल्यू पुट करते हैं 11.2 into ten raise to the power 3 is equals to under root 3 into में 8 बाई 3, या फिर आप 25 बाई 3 भी पुट कर सकते हो डियर इसको ना।
Three into twenty five by three into में temperature T divided by M W that is two gram, then two into ten raise to the power minus three. देखो ये थ्री से थ्री सही हो गया। अब यहां से यदि अपन डाटा कैलकुलेट करना चाहें ना डियर, तो टेम्परेचर टी की वैल्यू अपन कैलकुलेट कर सकते हैं। जैसे आप स्क्वायर करोगे ना इधर तो 11.2 इंटू टेन स्क्वायर सिक्स हो जाएगा, 2 इंटू टेन स्क्वायर माइनस थ्री उधर ऊपर मल्टीप्लाई हो जाएगा, 25 से डिवाइड हो जाएगा। तो अप्रोक्सीमेटली ये जो टेम्परेचर आ रहा है ना डियर, ये approximately temperature ten raise to the power four kelvin में कुछ आता है, ठीक है। तो यहां से यदि अपन करेक्ट आंसर की बात करें ना इसमें, then the answer third one is the correct answer. ठीक बात है बेटा जी। चलो जी सर आगे बढ़ाते हैं बात को। 15 के बाद अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर 16। देखो जी सर 16 में क्या कह रहा है, वो कह रहा है the given diagram shows four processes, isochoric, isobaric, isothermal and adiabatic. चार प्रोसेस दिखा रहा है। The correct assignment of the processes in the same order is given by. अच्छा, मतलब समायतनिक कौन सा है, समदाबीय कौन सा है, समतापीय कौन सा और रुद्धोष्म कौन सा है। तो बेटू सबसे पहले यदि मैं आइसोकोरिक को लेकर बात करता हूं, मतलब वॉल्यूम कांस्टेंट, तो मेरे को डायरेक्टली दिख रहा है कि डी वाला केस हो गया। फिर दूसरा वाला केस ये क्या बोल रहा है, आइसोबारिक, तो आइसोबारिक मेरे को डायरेक्टली दिख रहा है कौन सा हो गया, ए वाला। फिर तीसरा बोल रहा है आइसोथर्मल और फोर्थ वाला बोल रहा है डियर एडियाबैटिक। तो मैं आइसोथर्मल और एडियाबैटिक में जब बात करता हूं ना डियर, तो एडियाबैटिक की स्लोप ज्यादा होती है और आइसोथर्मल की स्लोप कम होती है। इसका मतलब ये वाला जो है, ये वाला तो हो जाएगा एडियाबैटिक और ये वाला जो है दिस इज आइसोथर्मल. बोलो जी हाँ कि ना। तो यहां से यदि अपन कंपेयर करें तो सीक्वेंस आना चाहिए डी ए, उसके बाद isothermal B and then adiabatic C. तो करेक्ट आंसर is fourth one. चलो बेटू आगे बढ़ाते हैं बात को। क्वेश्चन नंबर 16 के बाद बात करें क्वेश्चन नंबर 17, देखो क्या बोल रहा है कि an HCl molecule has rotational, translational, vibrational motion. If the RMS velocity of HCl molecule in its gaseous phase is V bar and m is the mass, Kb is the Boltzmann constant, then its temperature will be. कि HCl अणु में घूर्णन, स्थानांतरीकरण एवं कंपन गतियां होती हैं। यदि HCl अणु के वर्ग माध्य मूल वेग का मान V बार है, m उसका द्रव्यमान है, तो इसके तापमान के बारे में पूछ रहा है। देखो डियर, बहुत आसान सा क्वेश्चन है ना कि V बार की जो वैल्यू होती है वो हमें पता है सर कि ये वाली value under root three K T divided by M होती है। बोलो हाँ कि ना। बहुत सिंपल सा फंडा है, मॉलिक्यूल का मास दे रखा है इन्होंने, स्थानांतरण कंपन गतियां हो रही है, कोई दिक्कत नहीं है अपने को तो वर्ग माध्य मूल वेग से मतलब, और वर्ग माध्य मूल वेग का सीधा फॉर्मूला यही होता है V bar is equal to under root three K T by M. तो यहां से डियर यदि अपन इसके टेम्परेचर की वैल्यू कैलकुलेट करें, that value becomes M V bar square divided by कितना dear, three K B. Boltzmann constant को क्या लिख रहा है ये, के बी लिख रहा है। तो करेक्ट आंसर की यदि अपन बात करें डियर, तो second one is the correct answer. चलो बिट्टू आगे बढ़ाते हैं बात को। 17 के बाद अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर 18। देखो 18 में क्या करें, that for a given gas at 1 atm pressure, RMS speed of the molecule is 200 meter per second at 27 degrees Celsius.
At 2 atm pressure and 277 degree Celsius the RMS speed of the molecule will be, कि 127 डिग्री सेल्सियस तापमान पर तो आरएमएस चाल जो है वो 200 है, तो 227 डिग्री सेल्सियस ताप पर आरएमएस चाल क्या होगी? तो हम इसमें टेम्परेचर वाले फैक्टर को से ही काम कर लेते हैं डायरेक्ट। तो जी सर सीधा सीधा अपने को पता है कि आरएमएस स्पीड जो होती है ना गैस मॉलिक्यूल्स के, that is proportional to the under root of the temperature. तो यदि अपन V2 upon V1 की वैल्यू कैलकुलेट करें dear, then that value will be T2 upon T1। बोलो हाँ कि ना? तो जी सर देखो T2 कितना है 227 प्लस 273 कितना है सर 500। T1 कितना है 127 प्लस 273 that is 400। दो जीरो से दो जीरो सही दोगे, this value becomes root five divided by two. बोलो डियर यस और नो। तो जी सर मेरे पास V2 की वैल्यू जो आ रही है that value is coming as under root five by two साथ में V1, and what is V1? V1 is 200। ये सही हो गया कितने टाइम्स? 100 टाइम्स। सो स्पीड जो मेरे पास कैलकुलेट होकर आ रही है that is coming as 100 root five metre per second. बोलो जी सही बात है। अच्छा डियर, तो यहां से मैं करेक्ट ऑप्शन की बात करता हूं, then I can say and fourth one is the correct answer. ठीक है बिट्टू, चल भाई आगे बढ़ाते हैं बात को। ट्वेंटी सॉरी 18 के बाद अगले क्वेश्चन की बात करें, that question number 19 क्या बोल रहा है इसमें? That following figure shows two processes A and B for a gas. ठीक है, if delta Q and delta QB are the amount of heat absorbed by the, the system in two cases and delta U and delta B are changes in the internal energies respectively, then ठीक है जी सर, कि दो प्रोसेस हैं, आई से एफ जाना है, एक बार ए से गए और एक बार बी से गए, तो आपको एक तो डेल्टा क्यू का कंपैरिजन करना डियर और एक डेल्टा यू का कंपैरिजन करना है। हमने कहा जी सर देखो डेल्टा यू जो है पोटेंशियल इसकी इंटरनल एनर्जी में जो चेंज है ये स्टेट फंक्शन होता है। बोलो हाँ कि ना? अरे अवस्था फलन होता है ना, अवस्था फलन मतलब ये फाइनल और इनिशियल स्टेट पर डिपेंड करता है। तो आप चाहे ए के लिए बोलो डियर चाहे बी के लिए बोलो, दोनों में स्टेट फंक्शन, स्टेट इनिशियल और फाइनल सेम है। That means we can say that delta U A की वैल्यू जो होगी ना dear, that will be equal to delta U B. बोलो हाँ कि ना? अब मेरे को कंपेयर करना डेल्टा क्यू, तो जी सर डेल्टा क्यू जो होता है ना उसकी वैल्यू होती है क्या, डब्ल्यू प्लस डेल्टा यू। बोलिए यस और नो? अरे ठीक बोल रहा हूं। तो डेल्टा यू तो दोनों के लिए सेम है। अब मैं डब्ल्यू के बारे में कंपैरिजन करता हूं ना, तो प्रोसेस ए जो है वो कुछ ऐसा है, तो dear area under PV curve जो होता है ना that is work done. तो ये तो मेरे पास डब्ल्यू ए हो गया। अच्छा फिर इसके साथ मैं पीवी वाले में दूसरे में बात करूं तो ये डियर मेरे पास डब्ल्यू बी हो गया। बोला हाँ कि ना? बोले जी सर सही है।
ये तो हो गया मेरे पास डब्ल्यू ए, ये हो गया मेरे पास डब्ल्यू बी, तो डायरेक्टली मेरे को दिख रहा है डेल्टा यू दोनों के लिए सेम, तो जिसके लिए डब्ल्यू ज्यादा होगा उसके लिए डेल्टा क्यू भी क्या होगा डियर, ज्यादा होगा। तो जी सर किसके लिए डब्ल्यू ज्यादा है, बोले एक के लिए ज्यादा है, एक के लिए ज्यादा है, तो डेल्टा क्यू भी ए का ज्यादा। तो ऑप्शन यदि देखें तो अपने पास फोर्थ ऑप्शन जो आ रहा है dear, that is the correct answer. Clear बेटू? ओके डियर, तो अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर 20। देखो ये क्या बोल रहा है इसमें, The specific heats Cp and Cv of a gas of diatomic molecule A are given by 29 and 22 respectively. Another gas of diatomic molecule B has the corresponding values are 30 and 21. If they are treated as ide-, as ideal gases, then ठीक है जी सर, यदि इनको आइडियल गैस की तरह ट्रीट कर रहे हैं एक डायएटॉमिक मॉलिक्यूल ए के लिए तो अपन बोल रहे हैं सीपी और सीवी 29 एंड 22 है, और दूसरे के लिए डायएटॉमिक मॉलिक्यूल के लिए सीपी एंड सीवी जो है वो 30 एंड 21 है। ठीक है जी सर, बोले जी सर ठीक। तो मैं सबसे पहले सीवी की बात करूं तो गैस मॉलिक्यूल्स के लिए सीवी की वैल्यू जो होती है ना डियर, वो एफ आर बाई टू होती है। बोला यस और नो, बोला हाँ। सीवी जो है वो कितना है, बोले 22 है पहले के लिए, तो 22 is equal to F R by two. तो एफ वन जो मेरे पास आ रहा है that is coming as 44 by R. बोलो हाँ कि ना, F one forty four by R R, और आर की वैल्यू इस केस में क्या पुट करोगे आप, सीपी माइनस सीवी जो होता है ना डियर are के इक्वल होता है, मतलब ये वाला डाटा जो है वो 44 डिवाइडेड बाई 7 बोले तो अप्रोक्सीमेटली 6 पॉइंट, मतलब डाटा 6.3 के आसपास। तो अप्रोक्सीमेट यदि मैं इसके डिग्री ऑफ फ्रीडम की बात करता हूं तो जी सर अप्रोक्सीमेटली नियरेस्ट इंटीजर के केस में अपन देखें तो अपन इसमें बोल सकते हैं डिग्री ऑफ फ्रीडम है कितने, 6। अब डिग्री ऑफ फ्रीडम 6 है ना, इसका मतलब 3 ट्रांसलेशनल, 2 रोटेशनल और एक वाइब्रेशनल। बोलिए यस और नो, 3 ट्रांसलेशनल, 2 रोटेशनल और एक वाइब्रेशनल। बोले जी ठीक, मतलब एक के पास एक वाइब्रेशनल डिग्री ऑफ फ्रीडम है, तो A has 1 vibrational degree of vibrational mode, 1 और 2 में से कोई एक हो सकता है। सेकंड वाले में बात करें, यदि बी के लिए बात करें, बी वाले केस में, जैसे सेकंड वाले के केस में अपन सीवी को क्या लिखेंगे, F two R by two, बोलो यस और नो, बोले हाँ। तो एफ टू की वैल्यू जो आएगी, सीवी कितना है सर सेकंड वाले के लिए 21, so it is 42 divided by R, और आर यदि आप कैलकुलेट करोगे that value is what 9, so it is 42 by 9, बोलो यस और नो। नियरेस्ट इंटीजर में यदि आप देखते हो तो इसकी वैल्यू कितनी आती है डियर, 5, बोला हाँ कि ना, अरे बात सही है क्या, बोले जी सर ठीक है। तो डिग्री ऑफ फ्रीडम इसके है 5, इसके है कितने 6, इसका मतलब 5 है तो 3 ट्रांसलेशनल और 2 रोटेशनल, इसमें 3 ट्रांसलेशनल, 2 रोटेशनल, एक वाइब्रेशनल। बोलो जी यस और नो, बोले ठीक है। तो इसका मतलब करेक्ट आंसर जो 20 का आ रहा है that is first one is the correct answer. Clear बेटा जी? चलो जी सर आगे बढ़ाते हैं बात को, क्वेश्चन नंबर 21 की बात करते हैं।
देखो जी 21 में क्या कह रहा है, that is cylinder with fixed capacity 67.2 litre contains helium gas at STP, ठीक है। The amount of heat needed to raise the temperature of the gas by 20 degree Celsius. देखो सिलेंडर विथ फिक्स्ड कैपेसिटी, इसका मतलब आइसोकोरिक प्रोसेस, पहली चीज, ठीक है। वो बोल रहा है एसटीपी पर 67.2 लीटर है, यदि मैं नंबर ऑफ मोल्स डिफाइन करना चाहूं तो 67.2 divided by 22.4, that means the number of moles are 3। बोलो यस और नो, कितने नंबर ऑफ मोल होंगे? बोले 3 होंगे। अच्छा, the amount of heat needed to raise the temperature of the gas by 20 degree Celsius, 20 degree Celsius से तापमान बढ़ाने के लिए कितनी ऊष्मा की आवश्यकता होगी? तो आइसोकोरिक प्रोसेस में जो एनर्जी होती है that is mu CV into delta T. बोलो यस और नो। तो म्यू तो है 3, सीवी कौन सी गैस दे रहा है dear? Helium, monoatomic three R by two, and what is delta T? Delta T is 20, ठीक बात। तो ये डाटा मेरे पास आ गया 90 आर के इक्वल। आर की वैल्यू अगले ने 8.3 दे रखी है, तो अप्रोक्सीमेट यदि आंसर इसमें देखें तो इसका जो आंसर आएगा that is 748 joule. First one is the correct answer. Clear बेटा? चलो आगे बढ़ाते हैं बात को, आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 22। देखो जी सर 22 में क्या कर रहा है, एक बढ़िया क्वेश्चन है डियर ये कि a 25 into ten to the power minus three metre cube volume cylinder is filled with 1 mole of O2 at room temperature. The molecular diameter of O2 and its root mean square speed are found to be 0.3 nanometer, अच्छा, 200 meter per second respectively. What is the average collision rate? Average collision rate के बारे में बात कर रहा है, ठीक है जी सर। मतलब ये कोलिजन फ्रीक्वेंसी पूछ रहा है, तो कोलिजन फ्रीक्वेंसी अपने पास किसके इक्वल आएगी? वन अपॉन टू के इक्वल आएगी। बोलिए यस और नो? बोला हाँ। तो ये डाटा जो होगा वो मेरे पास किसके इक्वल होगा? V average by lambda. Number of collisions calculate करते हैं तो lambda upon V average, frequency calculate करेंगे तो V average upon lambda. V average, अब लैम्डा की वैल्यू अपने को याद है, याद है क्या? It is R T upon root two pi D square into में कितना? प्रेशर पी। बोलो यस और नो। अरे सही है क्या? तो डियर यदि अपन यहां से बात करते हैं, फॉर्मूले में कुछ कमी है क्या? एन ए की कमी है, ठीक है क्या? बोले जी सर ठीक है। वी एवरेज यदि आपको कैलकुलेट करना हो तो वी एवरेज का फॉर्मूला होता है डियर कितना? Under root eight R T divided by pi M W. एक मॉलिक्यूल का मास रखना है, वैसे इन्होंने O2 बोल रखा है तो मॉलिक्यूल का मास तो अपने को वैसे ही पता है। इस वाले केस में प्रे, प्रेशर है, टी टेम्परेचर है, एन ए जो है वो एक मोल के लिए अपन बात कर रहे हैं इसलिए ना, ठीक बात है? बोले जी सर ठीक है। तो इससे जब वैल्यू कैलकुलेट करते हैं ना डियर, तो अप्रोक्सीमेटली इसकी जो वैल्यू आती है, देखो कैलकुलेशन है ऑब्वियसली लेंथ दी जाएगी, बहुत टिपिकल से कुछ डाटास दे रखे हैं, तो इसका जो अप्रोक्सीमेट आंसर आता है कैलकुलेशन के बाद that is ten raise to the power 12।
क्लियर बात है? देखो बेटा अपन कंसेप्ट डील कर सकते हैं, कैलकुलेशन वाला जो पोर्शन है ना वो आपको ही डील करना पड़ेगा, ठीक है। चलो जी सर आगे बढ़ाते हैं बात को। 22 के बाद बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 23 की। देखो क्वेश्चन नंबर 23 जो है ना वो थोड़ा सा कंफ्यूजन वाला सा क्वेश्चन है। जनरली स्टूडेंट्स बोलते हैं सर ये जो क्वेश्चन है ये बोनस है ना, पर ये एक्चुअली बोनस है नहीं। चलो डिस्कस करें, देखें क्या है। वो बोल रहा है कि n moles of an ideal gas with constant volume heat capacity CV। इसको समझना जरा ना। Constant volume heat capacity CV जो है वो n moles की है, एक मोल की नहीं है। बात समझ रहा है तू? तो जो सीवी अपन काम में लेते थे ना उसके लिए ये वाला डाटा, जैसे मैं उसको सीवी नोट कह दूं एक मोल के लिए, तो वो अपन को सीवी अपॉन स्मॉल एन काम में लेना है। इस बात का ध्यान रखना है डियर इस क्वेश्चन में बस। क्लियर? अच्छा जी sir. Undergo an isobaric expansion by certain volume, the ratio of the work done in the process to the heat supplied is. Isobaric process है तो जी सर आइसोबारिक प्रोसेस में तो हीट सप्लाइड जो होती है उसकी वैल्यू होती है म्यू सीपी डेल्टा टी, बोलो हाँ कि ना। अच्छा, और वर्क डन जो होता है वो होता है म्यू आर डेल्टा टी, बोलो यस और नो, बोले हाँ। तो इसने वैल्यू पूछी है किसकी डियर, डब्ल्यू अपॉन क्यू की, किसके इक्वल होगी, आर अपॉन सीपी के, बोलो हाँ कि ना, बोले जी सर ठीक है। आर अपॉन सीपी के, तो सीपी किसके इक्वल होता है इस वाले केस में तो सोचेगा तो वो स्पेसिफिक मोलर स्पेसिफिक हीट को मैंने सीवी नोट लिख रखा है, तो सीवी नोट प्लस आर, तो ये वाली वैल्यू आई मेरे पास R upon this is CV upon N plus में आर, तो इसकी वैल्यू जो सोल्व होकर आ रही है that is coming as N R upon CV plus N R. बोलो जी सर हाँ कि ना। अरे बात ठीक है क्या? तो डियर यदि मैं यहां से बात करूं तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है that is the third one. Clear Bittu? बढ़ाएं बात को आगे। चलो जी सर आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 24। 24 में ये बोल रहा है कि when heat capital Q is supplied to diatomic gas of rigid molecule at constant volume, its temperature increased by delta T, the heat required to produce the same change in temperature at a constant pressure. कि कांस्टेंट वॉल्यूम पर जो आपने हीट दी है ना उसकी वैल्यू है Q, ठीक है जी, और सेम टेम्परेचर चेंज के लिए कांस्टेंट प्रेशर पर जो हीट चाहिए उसकी वैल्यू क्या होगी? देखो बहुत आसान सा क्वेश्चन है, बहुत लॉजिकल, डायरेक्ट होता है यदि आपको Q की वैल्यू याद है तो। कांस्टेंट वॉल्यूम वाले प्रोसेस के लिए ये होती है Q C V delta T, जिसको इन्होंने Q कहा है, और कांस्टेंट प्रेशर वाले केस के लिए ये होती है म्यू सीपी डेल्टा टी, जो अपने को कैलकुलेट करना है। बोलो हाँ कि ना। तो QP upon Q, this value will be CP upon CV, बोलो हाँ कि ना। और सीपी अपॉन सीवी कितना डियर, गामा, और डाई एटॉमिक गैस है ना, देख द्विपरमाणु गैस, तो डाई एटॉमिक गैस के लिए गामा होता है सेवन बाई फाइव। तो जी सर यहां से क्यूपी जो मेरा आ रहा है that is seven Q divided by five. बोलो भाई यस और नो। अरे ठीक है मुन्ना, तो करेक्ट आंसर कितना? Four, first one is the correct answer. Clear Bittu? चलो बात को आगे बढ़ाएं। आगे अपन बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 25 की। देखो 25 एक आसान सा क्वेश्चन है, ये वो क्वेश्चन है जो दिखा के डराता है, मतलब ऐसा कुछ देख के बोलो नहीं नहीं यार इसमें वर्क डन पूछ रहा है, वॉल्यूम we note से टू we note change कर रहा है, प्रेशर की इक्वेशन देख रहा है और तापमान में परिवर्तन पूछ रहा है, तो बहुत टिपिकल सा हो जाएगा शायद, है ना, कि प्रेशर इस टाइप से कुछ वॉल्यूम के साथ वेरी कर रहा है। तो, तो डियर बहुत आसान सा क्वेश्चन है, चलो इसके ऊपर अपन डिस्कशन करते हैं। ये कह रहा है कि एक मोल गैस है, one mole of a one mole of an ideal gas passes through a process which where pressure and volume obey the relation P is equals to P naught 1 minus 1 by 2 V naught by V raised to V square. Here P naught and V naught are constant. Calculate the change in temperature of the gas if its volume changes from V naught to 2 V naught. Clear? तो जी सर प्रेशर की जो इक्वेशन है that is given as P naught 1 minus 1 by 2 V naught by V square. Gas के कितने मोल है? एक मोल है। बोले जी ठीक है। तो हमने कहा देखो सर इनिशियल टेम्परेचर जो होगा that will be P initial V initial divided by mole one है, इनटू में आर। बोलो यस और नो? बोले हाँ। तो टी इनिशियल जो आया, देखो इनिशियल प्रेशर we note की जगह वी रखना है, जैसे ही आपने रखा V naught by V naught one, one minus one by two is one by two, तो initial pressure is P naught by two, volume is V naught divided by R, so this value becomes P naught V naught divided by two R. ठीक बात है डियर। अच्छा फिर final volume two V naught है, टू we note है, जैसे ही आप इसमें रखोगे देखो V naught upon two V naught, तो we note से we note तो सही हो गया, ये वन बाई टू का स्क्वायर वन बाई फोर, साथ में ये बाई वन बाई एट, तो one minus one by eight कितना? बोले सेवन बाई एट। तो टी फाइनल जो मेरे पास आ रहा है that value is seven by eight P naught V naught divided by R, so this value is coming as seven P naught V naught divided by कितना डियर? एट are. बोलो भाई यस और नो, बात सही है? यही आ रहा है, यही आ रहा है। नहीं, वॉल्यूम जो है वो टू we note है, और वॉल्यूम यदि टू we note है तो फाइनल जो टेम्परेचर आ रहा है that is seven P naught V naught divided by कितना डियर? Four are. Calculation सही किया अपन ने, ठीक है? बोले जी ठीक। अब टेम्परेचर में चेंज कैलकुलेट करना है, delta T that will be what? T final minus T initial. What is T final? T final is 7 P naught V naught divided by 4R and T initial is P naught V naught divided by 2R. So we can say that this value is 5 P naught V naught divided by 4R. बोलो डियर यस और नो, बात ठीक है क्या? अच्छा जी सर, तो यहां से यदि अपन बात करें then first one is the correct answer. Clear है बिट्टू? ओके डियर, तो अब अपन अपने अगले क्वेश्चन को कंटिन्यू करते हैं, क्वेश्चन नंबर 26। उसमें क्या बोल रहा है कि a sample of an ideal gas is taken through the cyclic process A B C A as shown in figure. एक साइक्लिक प्रोसेस है ए बी सी ए, ए से बी गया, बी से सी गया, सी से ए गया। अच्छा, फिर वो बोल रहा है उसमें the change in internal energy along the path C A is minus one eighty joule, मतलब सी से ए तक जो इंटरनल एनर्जी में चेंज है वो देखो जी किसके इक्वल होगा, बोले जी वो U A minus you see के इक्वल होगा, और U A minus you see जो है वो किसके इक्वल आ रहा है, माइनस वन एट्टी जूल के इक्वल आ रहा है। ठीक है डियर। फिर आगे बोल रहा है the gas absorbs 250 joule of heat along the path A B. Path A B के लिए उसने जो क्यू की वैल्यू डिफाइन की है क्यू ए बी, वो वाली वैल्यू कितनी बोल रहा है, दैट इज 250 जूल। बोले ठीक है जी सर। फिर उसके बाद आगे क्या बोल रहा है, 60 joule along the path BC. BC के लिए जो बोल रहा है वो बोल रहा है 60 जूल, तो क्यूबीसी अपने पास आ गया 60 जूल। ठीक है जी सर। अब अपन <clears throat> आगे पूछ क्या रहा है, वो बोल रहा है work done by the gas along the path ABC, कि इस वाले पाथ में गैस का जो वर्क डन है वो कितना है। तो देखो डियर, मैं ये कहूं, देखो क्यू ए बी जो है ना उसको अपन लिख सकते हैं W A B plus U B minus U A. बोलो जी हाँ कि ना, लिखा जा सकता है Q is equal to W plus delta U लिख सकते हैं। तो अब इसमें <clears throat> डेल्टा यू की वैल्यू चाहिए, तो सर कुछ इंफॉर्मेशन बीसी को लेकर दी गई है। बीसी वाले केस में हमें पता है कि बीसी जो प्रोसेस है वो आइसोकोरिक है, समायतनिक है, और समायतनिक प्रक्रम में किया गया कार्य होता है जी सर शून्य। तो डेल्टा यू बीसी जो है, जिसको अपन इस प्रोसेस के लिए क्या लिख सकते हैं, that is U C minus U B, वो कितना दे रखा है, बोले जी वो 60 जूल दे रखा है। मेरे को यूबी माइनस यूए चाहिए और इधर यूए माइनस यूसी की वैल्यू जो है, तो यूसी माइनस यूए कितना है, यूसी माइनस यूए हो गया 180 जूल। बोलो हाँ कि ना, बोले हाँ। फिर इसको अपन लिख दें सर क्या, अरे ये अपन ने ठीक है बी सी you C ए, ठीक है, तो इसको मैं ब्रेक कर लेता हूं डियर। कैसे, मैं इसको लिख देता हूं यूसी माइनस यूबी प्लस में यूबी माइनस यूसी। बोलो जी हाँ कि ना, ये 180 के इक्वल है। यूसी माइनस यूबी कितना है 60, तो UB minus UB, UB minus UC कितना आया, बोले जी सर यूबी माइनस यूसी आ गया 120 जूल। बोलो हाँ कि ना। अब देखो ये 250 है, ये वाला डाटा अपन ने अभी कैलकुलेट किया 120, इसका मतलब डब्ल्यू ए बी जो आ रहा ना सर उसकी वैल्यू आ जाएगी 250 minus 120 and that value is 130 joule. बोलो डियर यस और नो। अरे बात ठीक है, अच्छा जी सर, तो इसका करेक्ट आंसर आ गया फर्स्ट वन। चलो डियर बात को आगे बढ़ाते हैं अपन, क्वेश्चन नंबर 27 की बात। देखो जी 27 में क्या बोल रहा है कि 2 moles of helium gas is mixed with 3 moles of hydrogen molecules taken to be rigid. What is the molar specific heat of the mixture at constant volume? कि जी सर 2 मोल हीलियम और 3 मोल हाइड्रोजन के अणुओं को मिला दिया तो स्थिर आयतन पर मिश्रण की मोलर विशिष्ट ऊष्मा क्या होगी? तो जी सीवी मिक्स की वैल्यू अपने को पता है कि भाई सीवी मिक्स जो होता है उसकी वैल्यू क्या होती है dear, mu one C V one plus mu two C V two डिवाइडेड बाय कितना dear, mu one plus mu two. बोलो हाँ कि ना? बोले ठीक है। म्यू वन कितना है, हीलियम के दो मोल है, सीवी वन कितना है, थ्री आर बाई टू है। अच्छा जी, प्लस में हाइड्रोजन के कितने मोल है, तीन मोल है, सीवी टू कितना आएगा, हाइड्रोजन डाई एटॉमिक है तो five R by two. Total number of moles की बात करें तो दो प्लस तीन, बोलो हाँ कि ना। अच्छा अब देखो जी, ये वाला डाटा आया छह, ये वाला डाटा आया पंद्रह, पंद्रह और छह इक्कीस, ये आ गया इक्कीस आर बट्टे में दो इनके साथ पहले से घूम रहा है और ये पांच नीचे बैठा है तो कितना दस। इसका मतलब इस मिक्सचर का जो सीवी आ रहा है ना अपने पास, वो कितना आ रहा है डियर, वो आ रहा है टू पॉइंट वन आर, और आर की वैल्यू कितनी है डियर, एट पॉइंट थ्री। तो जैसे ही आप मल्टीप्लाई करोगे तो आप अप्रोक्सीमेटली आंसर को बोल सकते हो सर कि इसका अप्रोक्सीमेट आंसर जो आएगा दैट इज सेवनटीन पॉइंट फोर। ठीक है डियर, चलो बेटा जी आगे बढ़ाते हैं बात को। क्वेश्चन नंबर 27 के बाद अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर 28। देखो 28 वाला जो क्वेश्चन है ना, ये रिपीट हुआ हुआ क्वेश्चन है, मतलब JEE Main में इससे पहले इस क्वेश्चन को पूछा जा चुका है और इस क्वेश्चन को बाद में दोबारा से पूछा गया डियर। और बहुत सिंपल सा ए आई ट्रिपल के टाइम पूछा हुआ क्वेश्चन है, बहुत ईजी सा क्वेश्चन है, बस उसमें केल्विन में आंसर पूछा था, इस बार आंसर जो पूछा है मतलब लमसम में बात वही है, और इस बार आंसर जो डिग्री सेल्सियस में पूछा है। तो वो बोल क्या रहा है, that a Carnot engine has efficiency of one by six. एक कार्नो इंजन की एफिशिएंसी वन बाई सिक्स है, तो हमें पता है जी सर कार्नो इंजन की एफिशिएंसी जो होती है वो one minus T two upon T one होती है। तो one minus T two upon T one जो आ रहा है ना dear, that value is coming as one upon in six. तो यहां से अपन ने कैलकुलेट कर लिया कि T two upon T one जो आ रहा है वो वाली वैल्यू आ गई फाइव अपॉन इन सिक्स। बोलो हाँ कि ना? बोले ठीक है। फिर उसके बाद when the temperature of the sink is reduced to reduced by twenty, uh, 62 degree Celsius, its efficiency is doubled. मतलब नीटा जो है वन बाई सिक्स का डबल, वन बाई सिक्स का डबल कितना, टू बाई सिक्स। कब? जब आपने इस टेम्परेचर को डिक्रीज कर दिया, किससे डियर, सिक्सटी टू से। ठीक बात। अच्छा जी, तो ये डाटा आया one by three is equal to one minus T two upon T one plus में sixty two upon T one. मैंने टी वन से डिवाइड कर दिया, one minus T two upon T one किसके इक्वल है dear, one minus T two upon T one, one by six के इक्वल है। तो ये data one by three is equal to one by six plus में sixty two divided by T one. अच्छा तो डियर ये डाटा इधर गया, one by three minus one by six कितना sir, one by six, and this value is equal to what, sixty two by T one. बोलो हाँ कि ना? तो सर टी वन की वैल्यू जो मेरे पास आ रही है that is six into sixty two, कितना, एक छत्तीस सैंतीस, थ्री सेवेंटी टू। किस में है सर, केल्विन में, थ्री सेवेंटी टू केल्विन में। इसका मतलब टी वन की वैल्यू जो अपन कैलकुलेट करेंगे डिग्री सेल्सियस में, तो डिग्री सेल्सियस में कितनी आएगी, नाइनटी नाइन डिग्री सेल्सियस। बोलो हाँ कि ना? अरे बात सेट है क्या? बोले जी ठीक। अच्छा तो यहां पर देखो, वैसे तो है ना आप चाहो ना तो सीधा डायरेक्ट इस क्वेश्चन को हिट करना चाहो। क्या पूछा था? Source of temperature of source and sink, तो सोर्स का टेम्परेचर 99 है, तो 99 वाला ऑप्शन वैसे एक ही है, तो आप इसको ऐसे चेक कर सकते हो कि 99 और ये वाला आंसर हो जाएगा। अच्छा दूसरा आप यहां से चेक भी कर सकते हो फिर इसको ना कि जी सर T2 जो है, मतलब निकालना चाहो T2 तो T1 कितना पुट करोगे, 372 कर देना, बाकी मत ऐसे गलत डाटा मत पुट कर देना डिग्री सेल्सियस वाला यहां पर। तो five by six into three seventy two, ये वाला data sixty two into five, sixty two into five that value is what 310। बोलो हाँ कि ना? डिग्री सेल्सियस में कैलकुलेट करोगे तो ये 37 डिग्री सेल्सियस आ जाएगा। क्लियर डियर? तो correct answer is fourth one. चलो बेटा जी आगे बढ़ाते हैं बात को। क्वेश्चन नंबर 28 के बाद बात करते हैं अगले क्वेश्चन 29 के। देखो जी सर 29 में क्या कह रहा है कि a diatomic gas with rigid molecules does 10 joule of work when expanded at constant pressure, what would be the heat cap heat and energy absorbed by the gas in this process? कि एक द्विपरमाणु गैस है जो कि समदाबीय विस्तार के दौरान 10 जूल का कार्य करती है, तो उसकी अवशोषित ऊष्मा कितनी होगी? अब जी सर देखो समदाबीय प्रक्रम जो होता है ना, उसमें अवशोषित ऊष्मा का फॉर्मूला होता है म्यू सीपी डेल्टा टी, बोलो हाँ कि ना। और उसमें किए गए कार्य का फॉर्मूला होता है म्यू आर डेल्टा टी, बोलो हाँ कि ना। तो यदि मैं दोनों का अनुपात ले लूं W upon QB, that value becomes R upon CP, बोलो यस और नो। बोले जी ठीक है। अब सीपी जो होता है, कौन सी गैस है बेटू? द्विपरमाणु गैस। डायएटॉमिक गैस के लिए सीपी की वैल्यू होती है डियर सेवन आर बाई टू। तो ये आर तो शहादत प्राप्त कर गया, ये डाटा कितना आया दो बट्टे सात। हमें क्यूपी चाहिए तो क्यूपी थोड़ा सा सजा के लिखेंगे तो seven by two into W हो गया। डब्ल्यू कितना दे रखा है? डब्ल्यू दे रखा है बेटू टेन। जैसे ही इसमें पुट किया seventy by two, that value becomes what thirty five joule. मतलब इस प्रोसेस में जो एब्जॉर्ब्ड हीट है उसकी वैल्यू अपने पास कितनी है सर? 35 जूल के इक्वल है। ठीक है डियर, चलो जी आगे बढ़ाते हैं बात को, अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर 30। ये एक बढ़िया क्वेश्चन है, मतलब लॉजिकल सा है, इंटीग्रेशन देख के डरने वाला सा है ना, वैसा है नहीं जैसा अपन सोच रहे हैं। देखो बोल क्या रहा है कि the number density of molecule of gas depends on their distance r from the origin as nr is equals to n naught e raised to the power minus alpha r raised to the power 4, then the total number of molecules is proportional to। कि एक गैस के अणु में मूल बिंदु से दूरी के साथ जो फलन दिया गया है वो कुछ इस प्रकार का दिया गया है, तो कुल संख्या किसके समानुपाती होगी? हमने कहा जी सर देखो ऐसा ना, सेंटर के साथ आर डिस्टेंस पर वेरिएशन है, तो अपन एक काम कर लेते हैं, एक गोलीय कोश स्फेरिकल सेल का अजम्पशन कर लेते हैं। सेंटर से कितनी डिस्टेंस पर, आर डिस्टेंस पर, जिसकी थिकनेस कितनी है, थिकनेस डी आर है। तो इसका वॉल्यूम जो होगा इस सेल का वो किस किसके इक्वल होगा, बोले वो four pi r square into d r के इक्वल होगा। यही तो करते हैं डियर आज तक अपन कि डीवी की वैल्यू जो है वो four pi r square into d r आ गई, और आपके पास D N by D R जो गिवन है dear, d n by dv, density तो बोल रहा है, डीएन बाई डीवी जो गिवन है ना dear, that is N naught e raise to the power minus alpha r raise to the power four given है, ठीक है। अच्छा जी, तो डीएन जो होगा that becomes N naught e raise to the power minus alpha r raise to the power four into में four pi r square d r. बोलो हाँ कि ना? अरे बात सेट है क्या? मतलब मेरा जो डीएन आ रहा है ना उसकी वैल्यू है dear N naught e raise to the power minus alpha r raise to the power four, four pi r square d r. बोले जी ठीक है सर। तो अपन इसमें एक काम कर लेते हैं बिट्टू भाई, टोटल एन के लिए तो अपन इसको इंटीग्रेट करेंगे, इंटीग्रेट करेंगे फोर पाई एन नोट तो कांस्टेंट है, अंदर एक तो आर स्क्वायर आया और एक e raise to the power minus alpha r raise to the power four d r आया। बोलो हाँ कि ना? बोले जी ठीक। अब मैं क्या करता हूं, इस इक्वेशन के सॉल्यूशन के लिए अज्यूम कर लेता हूं कि let under root alpha r square जो है वो एक्स के इक्वल है। मतलब अब मेरा आर का वेरिएबल जो है उसको मैं चेंज करूंगा ताकि अल्फा को फ्री कर लूं अंदर से, है ना। तो जी सर यहां से <clears throat> under root alpha two r d r जो है वो किसके इक्वल आ रहा है? बोले जी वो डी एक्स के इक्वल आ रहा है। मतलब डी आर की वैल्यू जो है वो d x upon under root alpha साथ में टू are के इक्वल आ गई। बोले जी ठीक। अब अपन इस वाली वैल्यू को यहां पुट करते हैं, है ना। तो n is equal to, अभी देखो एक साथ नहीं कर रहा हूं मैं, four pi N naught r square को घूमने दे रहा हूं, e की पावर माइनस अल्फा आर की पावर फोर इधर से स्क्वायर किया तो e की पावर माइनस एक्स स्क्वायर के इक्वल, डी आर के प्लेस पर पुट किया dx upon two under root alpha into में आर, आर की एक पावर तो सही हो गई, ठीक है। अब यहां से इस आर की वैल्यू मैं पुट करूं तो आर की वैल्यू जो है that can be written as under root x divided by alpha raise to the power one by four. लिख सकते हैं क्या डियर? बोले जी पुट कर दो यहां। जैसे ही पुट किया n is equal to four pi N naught, ये वाला डाटा टू रूट अल्फा साथ में इधर आर की वैल्यू आपने रख दी root x divided by alpha raise to the power one by four e raise to the power minus x square d x. बोलो डियर यस और नो? बोले हाँ जी। अब देखो अल्फा की पावर इधर वन बाई टू है, अल्फा की पावर इधर वन बाई फोर है, तो अल्फा की टोटल पावर कितनी डियर? थ्री बाई फोर। बोलो हाँ कि ना? बोले हाँ। तो n जो है वो यहां से प्रोपोर्शनल हो गया N naught E, sorry N proportional हो गया N naught alpha raise to the power, बार बार ई लिखा जा रहा नहीं, हो गया भाई, alpha raise to the power minus three by four. बोलो डियर यस और ये एक बढ़िया क्वेश्चन है, थोड़ा सा कंसेप्चुअल था, बहुत ज्यादा डिटेल में भी नहीं जाना था, मैथ्स के स्टूडेंट के लिए इजी है। तो सर अपन यहां से बात करें तो किसके समानुपाती है, तो फोर्थ ऑप्शन जो है वो करेक्ट आ रहा है अपने पास। ठीक है डियर, चलो बेटा जी आगे बढ़ाते हैं बात को। आगे अपन बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 31 के। देखो जी 31 में क्या कह रहा है कि a litre of dry air at STP expands adiabatically to a volume of 3 litre. STP बोल रहा है मतलब 1 एटीएम प्रेशर अपन ले सकते हैं ना। If gamma is equal to 1.4 मतलब डाई एटॉमिक गैस है, तो work done by the air is, इस एक्सपेंशन में एयर ने कितना वर्क डन किया एडियाबैटिक एक्सपेंशन में, और कुछ गिवन है डाटा क्या, 3 raise to the power 1.4 is equal to 4.6555। ठीक है डियर, कभी ये तो ना देखो इन्होंने एयर के लिए दे दिया, यदि एयर के लिए नहीं दिया हुआ होता तो अपन जनरली एयर को डाई एटॉमिक मानकर ही ट्रीट करते हैं। तो आओ जी सर अपने क्वेश्चन में वर्क डन पूछ रहा है एडियाबैटिक एक्सपेंशन में, फॉर्मूला होता है सीधा सीधा P initial V initial minus P final V final upon gamma minus one. बोलो हाँ की ना, याद करने बिल्कुल सारे फॉर्मूलाज आपको इस वाले केस में याद, मतलब जितने भी प्रोसेसेस हैं आइसोथर्मल, एडियाबैटिक, आइसोबारिक, आइसोकोरिक, इन सब में क्यू कितना होता है, ग्राफ कैसा बनता है, डब्ल्यू कितना है, डेल्टा यू कितना है, इन सब के बेटा जी फॉर्मूलाज मेमोराइज्ड होने चाहिए। तो इसमें यदि मैं बात करूं, देखो पी इनिशियल तो मेरे पास 1 एटीएम है, we initial जो है वो 3 लीटर है, ठीक है, पी फाइनल मेरे पास 1 लीटर है, अच्छा एक्सपेंड हो रहा है तो P initial V initial 1 litre है, we final 3 litre है, पी फाइनल कितना है ये देखना है। तो जी सर मैं ऐसे लिख सकता हूं इस प्रोसेस में P initial P initial V initial raise to the power gamma is equal to P final V final raise to the power gamma. P initial आप 1 एटीएम के हिसाब से लेकर चल रहे हो 10 raise to the power 5, V initial आप 1 लीटर चेक के चल रहे हो 1 raise to the power gamma, P final और वी फाइनल लेकर चल रहे हो 3 लीटर, तो 3 raise to the power gamma. तो डियर पी फाइनल जो मेरे पास आ रहा है यहां पर वो 10 raise to the power 5 upon 3 raise to the power, देखो लीटर मैंने दोनों साइड में नहीं लिया क्योंकि सही हो जाएगा वो। इसकी पावर है 1.4 और इसकी पावर 1.4 की वैल्यू आपको दे रखी है, ठीक है क्या बोले जी ठीक। अब जैसे ही अपन W की वैल्यू कैलकुलेट करते हैं, P initial 10 raise to the power 5, V initial 1 into ten raise to the power minus three, P final 10 raise to the power 5 upon n 4.6555, and V final that is 3 litre, तो 3 into ten raise to the power minus three metre cube में कन्वर्ट करोगे तो divided by gamma that is 1.4 minus में 1। बोलो जी ठीक बात है क्या? अब कैलकुलेशन वाला पोर्शन मैं आपके लिए छोड़ दूं। वैसे लमसम में इससे कैलकुलेट करते हैं तो एक लम, ये 88.7 जूल के आसपास कुछ डाटा आता है ना, मैंने कैलकुलेट करके देखा है, आप कर लेना, भरोसा नहीं है कोई बात नहीं, पर करना भी चाहिए ना, कैलकुलेट तो कर लो इसके आगे। तो डियर ना तो इसके आसपास लमसम में अपन आंसर देखें तो लमसम में इसका जो आंसर आ रहा है that is coming as 90.5। बोलो जी ठीक है क्या? चलो जी सर आगे बढ़ाते हैं बात को। क्वेश्चन नंबर 31 के बाद अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर 32 क्या बोल रहा है डियर ये इसमें? इसमें ये बोल रहा है कि two moles of an ideal gas with Cp upon Cv is equal to five by three are mixed with three moles of an another ideal gas with Cp upon Cv is equal to four by three, the value of Cp upon Cv for the mixture. कि एक आदर्श गैस जिसके लिए पांच बट्टा तीन है उसके दो मोल है पहली गैस के लिए, तो दूसरी गैस के लिए जिसके लिए चार बट्टे तीन है उसके लिए तीन मोल है, ठीक है। और मिक्सचर का सीपी अपॉन सीवी मतलब गामा मिक्सचर पूछा है। देखो जी सर इस वाले केस में यदि मैं बोलूं ना तो मैं कह सकता हूं कि ये जो है मोनोएटॉमिक गैस है, तो इसका सीपी जो है वो फाइव आर बाई टू है और इसका सीवी जो है वो मेरे पास थ्री आर बाई टू है। बोले ठीक है। इस वाले केस में मैं सीपी के लिए बोल सकता हूं फोर बाई थ्री से अपने को याद है कि इसके लिए फोर आर होता है और इसके लिए सीवी कितना होता है? बोले जी सर सीवी इसके लिए थ्री आर होता है। बोलो हाँ कि ना। अपन ने सीपी और सीवी दोनों के लिए डिफाइन कर लिए। बोले जी ठीक। अब गामा मिक्सचर जो होता है ना डियर, उसकी वैल्यू होती है mu one CP one plus mu two CP two divided by mu one CV one plus में mu two CV two. Mixture के लिए जब अपन डिफाइन करते हैं तो फॉर्मूला ये आता है mu one CP one plus mu two CP two upon mu one CV one plus mu two CV two. जैसे ही अपन इसमें वैल्यूज पुट करेंगे डियर, दो मोल दे रहे हैं, सीपी कितना होता है फाइव आर बाई टू प्लस में इसके तीन मोल दे रहा है, सीपी कितना होता है इसका फोर आर अपने पास है। अच्छा जी, फिर नीचे दो मोल सीपी सीवी कितना थ्री आर बाई टू प्लस में म्यू टू तीन मोल सीवी कितना थ्री आर. बोलो हाँ कि ना? बोले जी ठीक है। अब यहां से देखो डियर, ये दो से दो शहादत प्राप्त कर गया, इस दो से दो शहादत प्राप्त कर गया, तो ये जो गामा मिक्सचर मेरे पास आ रहा है that value is coming as ये फाइव आर और ये वाला कितना ट्वेल्व, तो कितना dear seventeen, this value is seventeen R divided by ये नाइन और ये कितना थ्री, this is twelve R, ये आर तो कैंसिल आउट हो गया। तो यहां से यदि अपन डाटा कैलकुलेट करते हैं ट्वेल्व बाई सेवनटीन, तो ये वाला जो आंसर आता है डियर ये अप्रोक्सीमेटली फोर टू आता है। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है that is the fourth one. Clear dear? Okay dear. तो अब बेटा जी अपन अपने अगले क्वेश्चन को कंटिन्यू करते हैं, क्वेश्चन नंबर 33। देखो इसमें क्या बोल रहा है कि under an adiabatic process the volume of an ideal gas gets doubled. Process कैसा है? एडियाबैटिक। वॉल्यूम क्या हो गया? डबल हो गया। Consequently the mean collision time between the gas molecules changes from tau one to tau two. Mean collision time जो है वो टो वन से टो टू हो गया है। CP by CV gamma define कर रखा है इस गैस के लिए और हमें tau two upon tau one की वैल्यू कैलकुलेट करनी है। ठीक है डियर, चलो जी सर तो कंटिन्यू करते हैं क्वेश्चन को। देखो बिट्टू, ये जो टाइम होता है ना, तो ये प्रोपोर्शनल होता है V upon under root T के। किसके प्रोपोर्शनल होता है? V upon under root T. फिर V is the volume, T is the temperature. तो प्रोसेस कैसा है? एडियाबैटिक। एडियाबैटिक प्रोसेस के लिए क्या होता है? T V raise to the power gamma minus one is equal to constant. बोलो हाँ कि ना? तो जी सर T जो है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल हो गया one upon gamma minus one के, सही है। <clears throat> यदि यहां से मैं बात करूं तो वैसे रूट टी की बात करें तो रूट टी प्रोपोर्शनल हो गया one upon V raise to the power gamma minus one upon two के। जैसे ही आप यहां पुट करते हो तो प्रोपोर्शनल हो गया वी, और वन अपॉन रूट टी वाला जो प्रोपोर्शनलिटी है ये ऊपर की तरफ चला जाएगा, तो V raise to the power gamma minus one upon two. बोलो हाँ कि ना डियर? अरे सही है। तो जी सर यहां से टो जो है वो प्रोपोर्शनल आ रहा है V raise to the power gamma minus one by two plus one, कितना आया dear? Gamma plus one divided by two. बोलो हाँ कि ना? अच्छा तो जी सर अब ये tau two upon tau one आपसे कैलकुलेट करवा रहा है, जो वाली वैल्यू किसके इक्वल आ जाएगी? V two upon V one. V two कितना है? टू we, we one कितना है? V raise to the power gamma plus one divided by two के। बोले जी सर दो तो सही हो गया, तो आपका tau two upon tau one जो आ रहा है that is coming as two raise to the power gamma plus one divided by two. बोलो भाई हाँ या ना? सेट है बेटा जी। तो यहां से यदि अपन बात करें ना डियर, तो करेक्ट आंसर जो है ना इनमें से एक भी नहीं है। तो ये क्वेश्चन जो है ना डियर, ये JEE मेंस ने बोनस डिक्लेयर किया है बाद में। ठीक है बेटा जी, चलो बात को आगे बढ़ाते हैं अगले क्वेश्चन के लिए। क्वेश्चन नंबर 34। देखो 34 वाला जो क्वेश्चन है ना वो JEE मेंस में अपन पहले भी इसको डील कर चुके हैं, स्टार्टिंग में इसी में आया था। और ये क्वेश्चन नंबर जो है डियर, क्वेश्चन नंबर 4 जैसा ही क्वेश्चन है, उसमें न्यूमेरिकल वैल्यूज गिवन थी, इसमें न्यूमेरिकल वैल्यूज नहीं गिवन है। चलो क्वेश्चन को पढ़ते हैं, क्या बोल रहा है कि two ideal Carnot engines operate in cascade, all heat given all heat given up by one engine is used by the other engine to produce work between temperatures T1 and T2. The temperature of the hot reservoir of the first engine is T1 and the temperature of the cold reservoir of the second engine is T2. T is the temperature of the sink of the first engine, which is also source for the second engine. How is T related to T1 and T2 if both the engines perform equal amount of work? देखो जी डियर, ये क्या है, क्वेश्चन क्या है कि देखो ये एक पहला सोर्स है यहां पर T1, यहां बीच में, ये पहले इंजन के लिए तो यहां पर इंजन E1 के लिए तो ये सिंक की तरह काम कर रहा है और इंजन E2 के लिए किसकी तरह काम कर रहा है डियर, सोर्स की तरह काम कर रहा है। ठीक है जी। अब ये बोल रहा है कि दोनों का जो वर्क है वो बराबर है, दोनों का वर्क यदि बराबर है <clears throat> तो हमने कहा सर देखो, जैसे मान लो यहां से Q1 heat आई जिसमें से W इधर चली गई और इधर चली गई Q2 heat. अब ये जो Q2 heat इधर आ रही है जिसमें से W इधर चली गई और इधर चली गई डियर कौन सी, Q3 heat. बोलो हाँ कि ना? अरे बात सही है। बोले जी ठीक है। तो अपन ने कहा सर देखो W जो है वो एक तो Q1 minus Q2 के इक्वल है और एक W जो है वो यहां से Q2 minus Q3 के इक्वल है। तो जी 2Q2 जो है वो मेरे पास Q1 plus Q3 के इक्वल है। बोलो हाँ कि ना? बोले हाँ। अच्छा, फिर मैंने एक रिलेशन बताया था वहां पर कि Q1 upon T1 जो है वो इक्वल होता है Q2 upon T2 के, वो इक्वल है Q3 upon T3 के। बोलो जी ठीक है। तो मैंने कहा लेट सपोज ये कोई कांस्टेंट x के इक्वल आते हैं ना, तो Q1 की वैल्यू तो आ गई XT1, Q2 की वैल्यू XT2 और Q3 की वैल्यू XT3। जैसे ही अपन इसमें पुट करते हैं 2 times Q2 is XT2, Q1 is XT1 and Q3 is XT3। X तो सादत प्राप्त कर गया, T2 की जो वैल्यू अपने पास आ रही है that is coming as T1 plus T3 divided by 2। बोलो डियर यस और नो। ठीक है बेटा जी। तो यदि अपन इस क्वेश्चन में करेक्ट आंसर की बात करें तो करेक्ट आंसर जो आ रहा है, बस मैंने यहां पर <clears throat> इसको T2 ले लिया था, ये अपने को T लेना था ना, ये वाला T था, ये वाला T2 था, तो चेंज कर दो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है ना। ये वाला T है, ये वाला T2 है, तो T जो होगा साहब आपका वो T1 plus T2 divided by two के इक्वल आ जाएगा। तो करेक्ट आंसर की बात करें then fourth one is the correct answer. चलो जी सर आगे बढ़ाते हैं बात को। क्वेश्चन नंबर 35 देखो जी 35 में क्या बोल रहा है, A thermodynamic cycle XYZ axis shown on VT diagram, ठीक है, the PV diagram that best describes the cycle is, कि इनमें से इसको Best कौन सा डिस्क्राइब करता है, ठीक है। तो अपन एक काम करते हैं, सबसे पहले XY से पकड़ के चलते हैं ना। देखो XY की यदि बात करोगे तो XY VT graph इससे क्रॉस कर रहा है, इसका मतलब XY वाला जो है अपन इससे बात कर लेते हैं कैसा है। बोले जी सर XY जो प्रोसेस है वो आपका आइसोबारिक प्रोसेस है। XY कैसा प्रोसेस है? आइसोबारिक, ठीक है जी। तो आइसोबारिक में XY में सोचें, एक तो ये XY को आइसोबारिक दे रहा है, एक ये XY को आइसोबारिक दे रहा है, बाकी तो कोई दे नहीं रहा, लेकिन अपना ग्राफ X से Y जाना चाहिए, तो X से Y में ये तो आ नहीं रहा, तो ये पहले आंसर के साथ ही करेक्ट हो गया, खत्म बात। नहीं, चलो आगे वाले भी कर लेते हैं। फिर Y से Z की बात करते हो तो Y से Z जो है ना बिट्टू वो आइसोकोरिक है, मतलब वॉल्यूम कांस्टेंट है, ठीक है।
तो यदि अपन यहां से बात करें Y से Z, तो बोले जी सर Y से Z isochoric हो गया, ठीक है। फिर अपन बात करते हैं Z से X की, तो Z से X कैसा ग्राफ है? बोले जी सर Z से X जो है वो आइसोथर्मल ग्राफ है। क्लियर है क्या? Z से X कैसा ग्राफ है? आइसोथर्मल। तो पीवी डायग्राम आइसोथर्मल में कुछ इसी टाइप का बनता है, Z से X वाला। बोलो जी, तो आंसर कौन सा करेक्ट हुआ? Fourth option is the correct answer. चलो डियर आगे बढ़ाते हैं बात को। क्वेश्चन नंबर 35 के बाद अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर 36। 36 बहुत आसान सा प्रश्न है। ये पूछ रहा है the plot that depicts the behaviour of a mean free time tau between two successive collisions for the molecules of an ideal gas as a function of temperature qualitatively. बहुत आसान सा प्रश्न है सर। तो हमें पता है कि टो जो है वो टेम्परेचर के रूट टी के प्रोपोर्शनल होता है। बोलो हाँ कि ना? ऐसा ही होता है ना? ऐसा है, ऐसा है। तो डियर कौन सा वाला डायग्राम आ गया? करेक्ट आंसर में आप देखोगे तो और कोई ऑप्शन है ही नहीं। कौन सा आंसर है? Fourth option is the correct answer. बढ़ाएं बात को आगे डियर, चलो आगे बढ़ते हैं। 36 के बाद अपन बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 37 की। देखो जी 37 में ये कह रहा है कि consider a mixture of n moles of helium gas and 2n moles of oxygen gas, ठीक है, as an ideal gas its CP upon CV value के बारे में बात करना चाह रहा है कि हीलियम के n moles लिए, ऑक्सीजन के 2n moles लिए, सीपी अपॉन सीवी कितना होगा, मतलब मिक्सचर का गामा कितना होगा। तो डियर अपने को फॉर्मूला पता है कि गामा मिक्सचर जो होता है उसका फॉर्मूला होता है mu one C P one plus में mu two C P two divided by mu one C V one plus में म्यू टू सी वी टू। बोलो हाँ कि ना? अच्छा डियर, तो म्यू वन कितने एन मोल्स हीलियम के, C P one monoatomic gas five R by two plus में इसके कितने टू एन मोल्स, फिर गैस कौन सी है बेटा जी? ऑक्सीजन गैस है, ऑक्सीजन में मतलब बोले तो कितने सेवन आर बाई टू, ठीक है, डिवाइडेड बाई म्यू वन तो वही N, C V one monoatomic gas three R by two plus में टू एन इंटू में कितना dear five R by two. बोलो हाँ कि ना? आर बाई टू तो सबका शहीद हो गया, एन सबका शहीद हो गया, तो डियर बचा कितना? ऊपर तो अपने पास बचा फाइव, ये बच रहा है फोर्टीन, नीचे ये थ्री और ये वाला कितना टेन। तो डाटा जो मेरे पास आ रहा है that is coming as nineteen by thirteen, ठीक है क्या डियर? तो वो थर्टी सेवन के करेक्ट आंसर की यदि अपन बात करें तो करेक्ट आंसर आ गया नाइनटीन बाई थर्टीन। अब देखो मेरे को स्पेसिफिकली ये फील हुआ कि JEE मेंस में जितने क्वेश्चंस आए ना उनमें सबसे ज्यादा क्वेश्चन इस एक अकेले इस वाले फॉर्मूले पर सबसे ज्यादा क्वेश्चंस आए, चार पांच क्वेश्चन आ चुके हैं डियर इसके ऊपर, ठीक है ना। तो थोड़ा सा इस पर अपने को ध्यान देना है, क्लियर? अच्छा जी ठीक, आगे बढ़ाते देखो इसमें ना एरर जो होती है ना, वो जो एक क्वेश्चन आया था ना जिसमें CP upon CV four by three दे रखा था, जनरली क्या स्टूडेंट्स इस बात को ध्यान में रखते हैं कि सर आर बाई टू तो सादत प्राप्त कर लेगा, पर जब फोर आर और थ्री आर आता ना डियर तो R by two cancel out नहीं होता है।
उस वजह से गड़बड़ हो सकती है। बाकी इस वाले क्वेश्चन में तो करेक्ट होने के चांसेस बहुत ज्यादा है। ठीक है, चलो आगे बढ़ाते हैं डियर। आगे बात करें <clears throat> क्वेश्चन नंबर 38। देखो जी 38 में क्या बोल रहा है, that a Carnot engine having an efficiency of 1 by 10 is being used as a refrigerator, कि एक कार्नो इंजन को रेफ्रिजरेटर की तरह यूज करना जिसकी एफिशिएंसी 1 by 10 है। If the work done on the refrigerator is 10 joule, ठीक है, the amount of heat absorbed by the reservoir at lower temperature is, ठीक है जी सर। तो डियर देखो, कार्नो इंजन की जो एफिशिएंसी होती है उसका फॉर्मूला होता है 1 minus T two upon T one, और अगला ये कितना दे रहा है, 1 अपॉन टेन दे रहा है। इसका मतलब dear T two upon T one जो है that value is what, 9 upon ten. बोलो हाँ कि ना? बोले जी ठीक। रेफ्रिजरेटर वाले केस में अपने पास W अपॉन Q2 की जो वैल्यू होती है ना dear, that value is T one upon T two minus में 1। बोलो जी हाँ कि ना, यही आता है। अच्छा जी, तो T one upon T two minus one, यहां से यदि मैं बात करूं तो T one upon T two कितना, टेन बाई नाइन माइनस में कितना 1, तो ये वाला डाटा कितना बचा जी सर, वन बाई नाइन। अब मैं यहां से यदि Q2 कैलकुलेट करना चाहूं तो Q2 की वैल्यू डायरेक्टली किसके इक्वल है, 9W के इक्वल है। और W आपका कितना गिवन है डियर क्वेश्चन में, W बोले 10 गिवन है क्वेश्चन में, तो Q2 जो मेरा कैलकुलेट होकर आ रहा ना dear, that is coming as 90 joule. तो सी सर क्वेश्चन नंबर 38 के करेक्ट आंसर की बात करें तो इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा फर्स्ट वन। ठीक है, चलो आगे बढ़ाते हैं बात को। क्वेश्चन नंबर 39 की बात करते हैं। 39 में क्या बोल रहा है कि which of the following is an equivalent cycle cycle process corresponding to the thermodynamic cycle given in the figure where 1 2 is adiabatic। अच्छा, कि ये ग्राफ दिया है, इसके करस्पॉन्डिंग दूसरा ग्राफ कौन सा है? बोले जी ठीक है। तो अपन ने कहा देखो सबसे पहले तो अपन 2 3 और 3 1 से पकड़ते हैं ना, बाकी बातें बाद में कर लेंगे, 1 2 की बात लास्ट में करते हैं। 2 3 जो है ना dear, that is isobaric process, इसमें प्रेशर क्या है, कांस्टेंट दिख रहा है अपने को। तो 2 3 वाला आइसोबारिक में यदि मैं बात करूं तो 2 3 वीटी डायग्राम में ओरिजिन से क्रॉसिंग लाइन एक तो इसमें दिख रही है, एक इसमें दिख रही है और, और में नहीं है। इसका मतलब फर्स्ट वन कैंसिल आउट हो गया, फोर्थ वन कैंसिल आउट हो गया, मेरे को इन दोनों में पहचानना है। 2 3 के बाद यदि मैं 3 1 की बात करता हूं ना डियर, तो 3 1 तो वैसे ही दोनों में क्या है, 3 1 तो दोनों में सेम दिख रहा है सर कि 3 1 जो है यहां से भी अपने को दिख रहा है कि सर ये आइसोकोरिक प्रोसेस को लेकर है, तो 3 1 इन दोनों में आइसोकोरिक है, तो अपन इसकी बात नहीं करते। अब बात करते हैं 1 2 की। 1 2 जो है ना वो डियर कैसा प्रोसेस है, कैसा है, गिवन है, देखो एडियाबैटिक प्रोसेस है, और एडियाबैटिक प्रोसेस है इसका मतलब ग्राफ वीटी वाला ये स्ट्रेट लाइन नहीं होगा, T V raise to the power gamma minus one is equal to constant होता है, तो इसका जो करेक्ट ग्राफ होगा that is the third one, third is the correct answer. ठीक है डियर, चलो बेटा जी आगे बढ़ाते हैं बात को।
39 के बाद अपन बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 40 की। देखो जी सर 40 में क्या कह रहा है, consider two ideal diatomic gases A and B at some temperature T, ठीक है। Molecule of A gas is rigid and have a mass small m, molecules of B have an additional vibrational mode. अच्छा, उसके पास कंपन अणुगति भी है, ठीक है जी सर। बी का जो मास दे रखा है वो एम बाई फोर दे रखा है, उनकी स्पेसिफिक हीट का रेशियो पूछा है। तो देखो मॉलिक्यूल के मास का तो वैसे भी स्पेसिफिक हीट में कोई बड़ा रोल होता नहीं है, तो आप एम और एम बाई फोर को लेकर तो जीवन में ज्यादा सोचने की जरूरत नहीं है। अब मैंने कहा ए जो है उसके पास वाइब्रेशनल मोड नहीं है, वाइब्रेशनल मोड नहीं है तो सीवी हमें पता है इस वाले केस में कितना होता है, तीन और दो पांच, डिग्री ऑफ फ्रीडम पांच हो गए तो फाइव आर बाई टू। और दूसरे वाले केस के लिए यदि मैं सीवी बी के लिए बात करता हूं तो उसमें दो एक्स्ट्रा मोड जुड़ गए, तो टोटल डिग्री ऑफ फ्रीडम कितने हो गए डियर, सेवन। भाई तीन ट्रांसलेशनल, दो रोटेशनल इसके लिए तो, और इसमें दो वाइब्रेशनल एक्स्ट्रा हो गए, तो ये फाइव आर बाई टू और ये सेवन आर बाई टू, तो C V A upon C V B यदि अपन डिफाइन करेंगे तो जो रेशियो है वो डायरेक्टली अपने को दिख रहा है sir that this ratio is five upon seven. So dear first one is the correct answer. ठीक बात, चलो आगे बढ़ाते हैं बात को। ओके डियर, तो अब अपने अगले क्वेश्चन की बात करें। 41 में क्या कह रहा है, two gases argon, atomic radius this and atomic weight this, ठीक है जी सर। फिर दूसरी xenon, atomic radius this and atomic weight this, बोले जी ठीक है। Have the same number density and at the rate of same uh, and are at the same temperature, ठीक है जी sir. Ratio of their respective mean free time is closest to, कि दो गैसेज हैं जिनके परमाणुओं की त्रिज्या दे रखी है, परमाणु भार दे रखा है, जीनोन के लिए आर्गन के लिए इकाई आयतन में परमाणुओं की संख्या एक समान है, तापमान भी एक समान है। तो जी सर ऐसे केस में हमें पता है कि टो जो होता है ना वो प्रोपोर्शनल होता है जी डी स्क्वायर इंटू, देखो अब आप यहां पर वी आर एम एस ले लो, वी एवरेज ले लो, वैसे वी एवरेज ज्यादा प्रीफरेबल है मीन फ्री टाइम के लिए, तो ठीक है। तो ये प्रोपोर्शनल होता है आपका D square divided by one upon V R M S. किन कंडीशंस में, इकाई आयतन में परमाणुओं की संख्या एक समान हो तब। ये अपने लैम्डा वाले और वी वाले फॉर्मूले से अपन देख सकते हैं, लैम्डा वाले फॉर्मूले से मैंने लिया ना। तो जी सर यहां से वी आर एम एस जो होता है या फिर वी एवरेज दोनों ही जो है ना वो मोलिकुलर मास के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होते हैं। बोलो हाँ कि ना, सही है। इसका मतलब सर आपका जो मीन फ्री टाइम है tau, that is proportional to under root M divided by कितना डियर, डी स्क्वायर। इसके ऊपर भी है ना JEE मेंस में चार पांच क्वेश्चन आ चुके हैं। देखो चार पांच तो गामा मिक्सचर वाले पे और चार पांच इस वाले पे, तो इन दोनों पे अपने को ज्यादा ध्यान देने की जरूरत है, ठीक है। अब वो बोल रहा है कि इन दोनों में, दोनों में क्या क्या ले रहा है, आर्गन और जीनोन के लिए, तो tau A R divided by tau XC, ये वाली वैल्यू जो मेरे पास आ रही है M A R, M A R कितना है सर, 40, और एक्सी वाले के लिए कितना दे रखा है 140, इंटू में D two upon D one, D two कितना दे रखा है डियर 0.1, और ये वाला डाटा कितना दे रखा है डियर 0.0। सही लिखा है क्या अपन ने? पहले ए आर ले रहे हैं तो इधर ए आर ले लिया, इधर अपन ने ये ले लिया। बोलो जी सर ठीक है क्या? ठीक है। और ये इसका क्या हो जाएगा डियर, ये इसका हो जाएगा स्क्वायर। तो वैसे तो डियर इसका आंसर जो है ये 1 पॉइंट समथिंग आ रहा है, 1.0 समथिंग कुछ आता है ना, पर करेक्ट तो किसी में भी मैच हो नहीं रहा ये एग्जैक्टली तो ठीक है, तो मैच तो हो नहीं रहा, तो इसका जो करेक्ट आंसर फिर एग्जैक्टली मेरे को ध्यान नहीं है, वैसे ये क्वेश्चन बोनस होना चाहिए, बट लमसम में यदि आप सोचो तो सेकंड वन जो है उसको अपन करेक्ट आंसर इसका डिफाइन कर सकते हैं। ठीक है बेटा जी, चलो बढ़ाते हैं बात को आगे, अगले क्वेश्चन की बात करें अपन। क्वेश्चन नंबर 42, देखो जी सर 42 में क्या बोल रहा है कि rigid diatomic ideal gas undergoes an adiabatic process at room temperature, the relation between temperature and volume is given by this. X की वैल्यू पूछ रहा है कि एक द्विपरमाणुक आदर्श गैस एक रुद्धोष्म प्रक्रम से गुजरती है तो तापमान और आयतन में संबंध इस प्रकार से दिया गया है, x का मान होगा। ये वो क्वेश्चन था जो चाह रहे थे कि हर कोई कर ले, यही तो करते ना, T V raise to the power gamma minus one is equal to constant. देखो अपन ये वाले फॉर्मूले से तो इसको निकालते हैं, V raise to the power P V raise to the power gamma is equal to constant, फिर P के प्लेस पर अपन पुट कर देते हैं mu R T upon V, और इधर V raise to the power gamma is equal to constant. बोलो हाँ कि ना? तो जी सर ये बन गया T V raise to the power gamma minus one is equal to constant. तो जी अपने पूछे हुए जो डाटा में बात करें ना डियर, तो हमारे x की वैल्यू जो है वो गामा माइनस वन के इक्वल है। गामा जो है वो डाई एटॉमिक के लिए सेवन बाई फाइव होता है, तो ये seven by five minus one आ गया। तो इसके आंसर की यदि अपन बात करें करेक्ट, तो 42 का जो करेक्ट आंसर है that is the third one. बढ़ाएं बात को आगे डियर, चलो आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 43, देखो जी क्या कह रहा है कि एक कार्नो इंजन, एक Carnot engine operates between two reservoirs at temperature 900 Kelvin and 300 Kelvin. The engine performs 1200 joule of work per cycle. The heat energy delivered by the engine to the low temperature reservoirs, मतलब सिंक को कितनी एनर्जी मिली, अगला इसके बारे में बात कर रहा है। तो हमने कहा जी सर देखो इस वाले केस में W upon Q source से जो ली गई एनर्जी उसका फॉर्मूला होता है 1 minus T two upon T one. तो 1 माइनस टी टू कितना है डियर, T2 है 300 केल्विन और T1 है मेरा 900 kelvin. This value is 1 by three, 1 minus 1 by three, that value is what, 2 by three. बोलो हाँ कि ना? अच्छा ये वाला डाटा कितना दे रखा है 1200 इंटू में 3 by two, that value becomes what, Q।
ये तो Q source से अपन ने जो ली है, and that value comes as ये 600 टाइम्स, तो Q की वैल्यू जो मेरे पास आती है ना dear, that is coming as 1800 joule. बोलो हाँ या ना? मतलब ये Q1 है तो Q2 की वैल्यू किसके इक्वल होती है, Q1 minus W, अपन Q से लिख रहे हैं तो Q minus W, it is 1800 minus work done कितना है डियर, वर्क डन दे रहा है 1200, so this value becomes 600 joule. ठीक है डियर, तो इस क्वेश्चन के यदि अपन करेक्ट आंसर की बात करें तो 600 is the correct answer. Clear? चलो जी सर आगे बढ़ाते हैं बात को, लास्ट क्वेश्चन पे अपन मूव करते हैं, क्वेश्चन नंबर 44। देखो जी 44 में क्या कह रहा है, वो बोल रहा है starting at temperature 300 kelvin, 1 mole of an ideal diatomic gas gamma is equal to 1.4 is first compressed adiabatically from volume V1 to V2, और V2 की वैल्यू है V1 by 16। ठीक है जी sir. It is then allowed to expand isobarically to volume 2 V2। ठीक है जी। In all the processes are quasi-static, then the final temperature of the gas के बारे में बात कर रहा है। ठीक है, तो देखो डियर क्वेश्चन क्या है एक्चुअली कि एक 300 केल्विन स्टार्टिंग टेम्परेचर की एक गैस है, एक मोल द्विपरमाणु गैस, पहले रुद्धोष्म प्रक्रिया द्वारा आयतन एक बट्टे छत्तीस तक संपीड़ित होती है। तो यदि मैं डियर इसका डायग्राम बनाना चाहूं प्रेशर वर्सेस वॉल्यूम का, तो इनिशियल डायग्राम तो बनेगा पहले तो ऐसा, यहां पर मैं वॉल्यूम लूं V1, बाद में यहां वाला वॉल्यूम हो गया मेरे पास V1 by sixteen, G V2 की इक्वल है। फिर वो दोगुने वॉल्यूम तक एडियाबैटिकली उसको एक्सपेंड कर रहा है, तो ये वाला जो वॉल्यूम होगा ये हो जाएगा डियर कितना, V1 by eight. बोलो हाँ कि ना? अरे ठीक है जी ठीक। अब मैं इसमें देखो ये 1, ये 2, ये 3। सबसे पहले मैं 1 से 2 की बात करता हूं। 1 से 2 एडियाबैटिक प्रोसेस है, तो इसका इक्वेशन होता है T1 V1 raise to the power gamma minus one is equal to T2 V2 raise to the power gamma minus one. ठीक है, T1 कितना है डियर, 300, V1 तो अपना V1 है ही, T2 N2 में V2 कितना है dear, V1 by sixteen raise to the power gamma minus one. बोलो हाँ कि ना? अरे सही है। तो यहां से यदि अपन इसको सोल्व करते हैं, देखो V1 तो ये शहादत प्राप्त कर गया, ये वाला डाटा हो गया T2 is equal to 300 into में 16 raise to the power gamma minus one. Gamma है डाइएटोमिक गैस 1.4, 1.4 माइनस 1.4, तो T2 जो आ रहा है ये आ गया 300 इंटू में 16 रेस टू the power 0.4 और इसको अपन सोल्व करते हैं तो ये वाली वैल्यू आती है 909.4 केल्विन। अब जी आप पूछो कहां से आया आंसर, तो कैलकुलेटर से। ये थोड़ा सा ना मतलब उन्हें ये इंफॉर्मेशन जो है डियर ये प्रोवाइड करनी चाहिए थी कि sir 16 raise to the power 0.4 की वैल्यू जो है वो 3.03 के आसपास आती है। क्लियर? अच्छा, अब देखो T2 आ गया, अब T3 की बात करनी है तो 2 से 3 कैसा प्रोसेस है? आइसोबारिक। आइसोबारिक प्रोसेस में क्या होता है? V by T constant होता है, बोलो हाँ कि ना? बोले जी ठीक है। V by two constant, तो 2 से 3 में आपका वॉल्यूम डबल हो गया। वॉल्यूम क्या हुआ? डबल। इसका मतलब आपका टेम्परेचर जो होगा वो भी क्या हो जाएगा? बोले वो भी डबल हो जाएगा। तो 909.4 इसका डबल करोगे आप, मतलब T3 जो होगा वो 2T2 के इक्वल आ गया और इसका डबल किया तो ये 1818.8 अपने पास आ रहा है। मतलब अप्रोक्सीमेटली इंटीजर में अपन इसका आंसर देना चाहें तो इंटीजर में इसका आंसर आ जाएगा 1819 केल्विन। क्लियर है डियर? ओके सर, तो मेरी तरफ से केटीजी और Thermodynamics में JEE मेंस के क्वेश्चन के सॉल्यूशन के लिए इतना ही। बाकी all the best, all the all the best for your exams. अच्छे से परफॉर्म करो। हीट जो है वो दोनों ही एग्जाम्स के लिए, NEET as well as JEE mains और JEE एडवांस भी बोल दो डियर, क्योंकि एडवांस में भी 4 से 5 क्वेश्चन आते हैं ना, तो इन सारे के लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट Topic है, आपका बहुत अच्छे से प्रिपेयर होना चाहिए। Okay dear, good bye.